Hello everyone, welcome to Magnet Brains IIT JEE and NEET channel. Magnet Brains अकेला एक ऐसा प्लेटफॉर्म जो कंप्लीट एनसीईआरटी बुक, एनसीईआरटी एग्जाम्पलर और बेस्ट पब्लिशर्स की बुक आपको कंप्लीट थ्योरी और कंप्लीट सॉल्यूशंस के साथ प्रोवाइड करते हैं। इसी के साथ में जो चैनल आप लोग वॉच कर रहे हैं Magnet Brains IIT JEE NEET channel, ये आपको तैयारी करा रहा है फाउंडेशन कोर्स की। अगर आपका सपना है आईआईटी जेईई या NEET क्लियर करना, तो ये अकेला एक ऐसा चैनल जो 100% फ्री एजुकेशन के साथ आपको तैयारी करवाता है कंप्लीट फाउंडेशन कोर्स के लिए। मतलब अगर आप हैं क्लास सेवन्थ, एट, नाइन, टेंथ में, तो ये चैनल आपके बहुत काम का है आपके सपने पूरे करने के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। लेकिन इससे पहले आपको ये भी बताएं कि Magnet Brains पे सारा मटेरियल 100% फ्री एजुकेशन के साथ बेस्ट मटेरियल और बेस्ट फैकल्टीज अवेलेबल हैं। जब आप Magnet Brains के साथ जुड़ते हैं तो यहाँ पे आपको कंप्लीट हर टॉपिक का एक डिटेल एक्सप्लेनेशन मिलेगा। उसी के साथ में डेली प्रैक्टिस क्वेश्चंस की लिंक्स आपको दी जाती है, मतलब पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं और पीडीएफ डाउनलोड करने के बाद आप उनको खुद से सॉल्व करें और फिर उसके बाद उनका सॉल्यूशन वीडियोस को सॉल्व करना ना भूलें, मतलब सॉल्यूशन वीडियोस भी आपके लिए यहाँ पे अपलोड की जाएंगी। इसी के साथ में 500 प्लस एमसीक्यूज अप्रॉक्सीमेटली आपको यहाँ पे अवेलेबल कराए जाएंगे जो आप खुद सॉल्व कर सकते हैं, उन सब के सॉल्यूशन वीडियोस भी आपको दिए जाएंगे, डेली प्रैक्टिस पेपर्स और इसी के साथ में वीकली टेस्ट भी यहाँ पे आपके लिए अवेलेबल है। इसी के साथ में अकेला Magnet Brains एक ऐसा प्लेटफॉर्म जो आपको तैयारी करवाता है complete motivational and time table बनाने की तरीके को भी सिखाने के। तो मतलब आपको इस चीज़ की भी तैयारी कराई जाती है कि कैसे स्ट्रेस फ्री लाइफ को जिया जाए। तो इस तरह की वीडियोस भी आपको सिर्फ Magnet Brains IIT JEE NEET channel पे अवेलेबल है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो जो टॉपिक आप देख रहे हैं वो है प्रैक्टिस शीट 2, मतलब percentage profit and loss partnership. इसका प्रैक्टिस शीट 2 आप लोग वॉच कर रहे हैं। पूरी उम्मीद करता हूं आप लोगों ने थ्योरी लेक्चर्स अटेम्प्ट किए होंगे, आपने डीपीपीज किए होंगे, आपने प्रैक्टिस शीट 1 किए हो गया और प्रैक्टिस 2 के भी जो प्रैक्टिस शीट नंबर 2 थी इसके क्वेश्चंस भी आपने खुद से सॉल्व किए होंगे। अगर ऐसा नहीं किया तो पहले आप पीडीएफ डाउनलोड करें, खुद से सॉल्व करें, देन उसके बाद ही आप सॉल्यूशन वीडियो को वॉच करें। यहाँ पर जो पहला सवाल था, ठीक है, हम उसकी तरफ मूव करते हैं। तो पहला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से था, एक बहुत अच्छा सवाल, और पहले ही क्वेश्चन थोड़ा सा आपको लेंदी लगा होगा जिन लोगों ने एक प्रॉपर तरीके से सॉल्व किया है, ठीक है। तो चलिए हम भी इसको सॉल्व करते हैं, देखते हैं कि कैसे ये चीज़ सॉल्व होगी। देखिए, एक पर्सन है जो अपने thirty three one by three percent property का हिस्सा बेच रहा है, ठीक है। उस एक पर्सन है, उसकी कुछ प्रॉपर्टी है, उस प्रॉपर्टी का उसने thirty three one by three percent बेच दिया, प्रॉपर्टी का हिस्सा बेच दिया, और जब उसको बेचा तो उसको 20% लॉस हुआ, ठीक है। तो मैं बोलता हूं कि क्यों ना यहाँ पे सबसे पहले हम लिख लें कि let the property, let the property be X, let the property be X. भाई एक्स क्या लिया सर, क्या कॉस्ट है या कोई ज़मीन का हिस्सा है, पार्ट है? तो मैं कंप्लीट प्रॉपर्टी को एक्स बोल देता हूँ, मैं कंप्लीट प्रॉपर्टी को एक्स बोल रहा हूँ, ठीक है। उसकी जो पूरी प्रॉपर्टी का एक साइज था वो एक्स था, हम ऐसा मान लेते हैं। अब इस एक्स का अगर उसने thirty three one by three percent part बेचा है तो इसका मतलब क्या मैं ऐसा बोल सकता हूं कि sold part, sold part of X is thirty three one by three percent. That is, यहां पर हम क्या ऐसा बोल सकते हैं कि उसने x का thirty three into three is ninety nine, ninety nine plus one, hundred by three, तो उसने x का hundred by three percent, percent मतलब वन बाय हंड्रेड, ठीक है, इतना बेच दिया। और इतना बेच दिया उसका मतलब इसने x by three part sale कर दिया। तो सोल्ड पार्ट अगर मुझे निकालना है, यहाँ पे आप बात को समझना, उसने कितना हिस्सा बेच दिया, तो मैं कहूँगा उसने total x by three part बेच दिया। और जब उसने ये एक्स बाय थ्री पार्ट बेचा, ठीक है, तब उसको लॉस हुआ है। तो लॉस जो हमें दिया है लॉस percentage में दिया है, और हमें पता है कि लॉस percentage का जो फॉर्मूला होता है वो होता है loss upon CP multiplied with hundred, ऐसा होता है। डन, ये चीज हमें समझ आती है, ये सिंपल सा फॉर्मूला है। तो क्या मैं ऐसा बोल सकता हूं कि उसको 20% लॉस, मतलब मुझे percentage की वैल्यू दी है, यहाँ पे हम 20 रख सकते हैं। सीपी उसने टोटल कितना पार्ट बेचा उसकी कीमत, ठीक है, तो मैं ऐसा बोलता हूं कि उसने एल बाई सी पी, उसको लॉस कितना हुआ, यहां से हम लॉस पार्ट निकाल सकते हैं। तो हम यहां से एक लॉस को कैलकुलेट करने की कोशिश करते हैं कि फाइनली उसको लॉस कितने का हुआ। यहां पे देखिएगा मैंने क्या किया कि उसने 20% जो पार्ट बेचा था, 20% उसको जो लॉस हुआ, सॉरी उसको 20% लॉस हुआ, तो लॉस percentage दिया था हमने, लॉस परसेंट की जगह 20 को सब्सटीट्यूट किया, विच इज इक्वल्स टू, ठीक है, लॉस की जगह मैं फॉर्मूला लिख सकता हूं सीपी माइनस एसपी। इसको देखना, लॉस की जगह पे मैं लिख सकता हूं सीपी माइनस एसपी। भाई कॉस्ट प्राइस उस पर्टिकुलर पार्ट की ज़्यादा होगी, उसने कम सेलिंग प्राइस में बेच दिया, ऐसे ही हुआ होगा। तो यहाँ पे क्या मैं सीपी माइनस एसपी वाला फंडा यूज कर सकता हूँ? भाई इस फॉर्मूले को हम थोड़ा सा ऑल्टर कर लेते हैं, तो ऑल्टर मतलब यहाँ पे थोड़े से चेंजेस कर देते हैं, तो ये लॉस परसेंट का फॉर्मूला बन जाएगा CP minus SP upon SP upon CP multiplied with hundred, ऐसे ही बन जाएगा। तो एक काम कर लेते हैं, यहाँ पे लिख देते हैं मल्टीप्लाइड विथ 100, इस फॉर्मूले का बेसिकली हम यूज करेंगे। डन। चलिए तो यहाँ पर हम इस फॉर्मूले को अप्लाई कर देते हैं।
चलिए इधर देखिएगा, तो इस फॉर्मूले में जब मैं x बाय थ्री पार्ट को अप्लाई करूंगा, ठीक है, तो यहां पे लॉस परसेंट मुझे ट्वेंटी दिया है, ठीक है। अब वो जो उन्होंने x बाय थ्री पार्ट बेचा उसकी कीमत कितनी थी, मैं बोलता हूं let the price of the land be x। Total price जो थी वो एक्स हंड्रेड रुपीज थी, चलो हंड्रेड मान लेते हैं, ठीक है। तो व्हाइट पेन से हम यहाँ पे लिख लेते हैं let the cost price of land is equals to rupees hundred. हम इसको सौ रुपये मान लेते हैं, ठीक है, हम ऐसा मान सकते हैं। तो पूरी जमीन जो कि एक्स प्रॉपर्टी थी, ठीक है, एक पूरी जमीन का एक मैंने पूरा एक टुकड़ा ले लिया, मैं पूरा एक गोला बोल दिया। आप ऐसा मान लीजिए कि हम यहाँ पे इस तरीके से एक यहाँ पे सर्कल बनाते हैं, ये सर्कल है, ये पूरा एक लैंड है, इस लैंड के हमने तीन टुकड़े किए, वन बाय थर्ड पार्ट बेच दिया। यहाँ से यही समझ आ रहा है एक्स बाय थ्री पार्ट मतलब एक्स का वन बाय थर्ड पार्ट बेच दिया, अभी भी उसके पास two by three part remaining है, ठीक है। इस चीज को उसने लॉस में बेचा है, तो हम लोग कुल मिला के यही निकाल रहे हैं कि कितना उसको कॉस्ट मिला, सेलिंग प्राइस कितनी थी। बेसिकली मैं वो सेलिंग प्राइस यहाँ से निकालूंगा। तो इसको समझना, उसका कॉस्ट प्राइस कितना था जमीन का, तो जमीन अगर सौ रुपये थी, सौ रुपये की थी तो सौ का वन बाय थर्ड पार्ट कितना होता है, तो हंड्रेड बाय थ्री पार्ट उसने बेच दिया। क्लियर है? पैसे का अमाउंट का भी वन बाय थ्री होगा भाई। अगर पूरी जमीन अगर वन बाय थ्री पार्ट तीन टुकड़ों में कर रहे हैं तो हर टुकड़े का अपना अपना इक्वल कॉस्ट होगा। तो अगर टोटल जमीन सौ है, ठीक है, हंड्रेड है, तो हंड्रेड के भी मैं तीन टुकड़े करूंगा और हंड्रेड के तीन टुकड़े करूंगा, मतलब हंड्रेड बाय थ्री पार्ट अभी उसने बेचा है, हंड्रेड बाय थ्री रुपीज में बेचा है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्या बोल रहा हूँ कि यहाँ पे देखिएगा, मैं ऐसा बोल रहा हूँ कि इसने hundred by three, hundred by three cost price में बेच दिया, मतलब कॉस्ट प्राइस हंड्रेड बाय थ्री था, सेलिंग प्राइस कितनी है वो हम निकाल लेंगे, सेल प्राइस हमें नहीं पता, ठीक है। हंड्रेड बाय थ्री, यहाँ पे भी सीपी जो आएगा वो हंड्रेड बाय थ्री आएगा इंटू हंड्रेड। अगर इस चीज को मैं सॉल्व करता हूँ देखिएगा, तो ये चीज हमारी आ जाएगी ट्वेंटी इज इक्वल्स टू ये हंड्रेड बाय थ्री और ये हंड्रेड बाय थ्री यहाँ पे जाके जब मल्टीप्लाई होगा तो ये पूरा डिनोमिनेटर में है, यहाँ पे जाके ये जब मल्टीप्लाई होगा तो ये आपका हो जाएगा, देखिएगा ये आपका क्या होगा, तो यहाँ पे ये थ्री बाय हंड्रेड, हंड्रेड से हंड्रेड कट गया थ्री, तो ये थ्री जाके ट्वेंटी के नीचे, तो यहाँ पे ये ट्वेंटी बाय थ्री Which is equals to hundred by three minus S P. और फाइनली यहाँ से एक सेलिंग प्राइस आ जाएगी, उसने कितने में बेचा, तो hundred by three minus twenty by three, done. तो उसने सेलिंग प्राइस आ गई, उसने बेचा है कितने में, तो एट्टी बाय थ्री रुपीज़ में उसने बेच दिया। मैं ऐसा बोल देता हूँ, अगर टोटल कॉस्ट प्राइस ज़मीन की हंड्रेड है तो हंड्रेड बाय थ्री वाला जो पार्ट था जिसका कॉस्ट प्राइस हंड्रेड बाय थ्री था, इसका भी हंड्रेड बाय थ्री था, इसका भी हंड्रेड बाय थ्री था, इसका भी हंड्रेड बाय थ्री था, तो उसने अपना हिस्सा, कोई मान लो कोई एक बच्चा था उसने अपना हिस्सा लॉस में बेचा है, ठीक है, तो एट्टी बाय थ्री रुपीज़ में बेच दिया। बेचना कितने में था, हंड्रेड बाय थ्री था, बढ़ा के बेचना चाहिए था, बट उसने लॉस में बेचा है तो एट्टी बाय थ्री रुपीज़ में बेच दिया, हम ऐसा बोल देते हैं। तो इतना पैसा आया होगा। अब आगे हम चलते हैं, देखिएगा आगे क्या बोला है, at what profit percent should he sell the remaining property. अब ये जो बची हुई प्रॉपर्टी है, मतलब two hundred by three rupees की जो प्रॉपर्टी है, इसको वो कितने में बेचे, at what profit percent should he sell the remaining property. अगर उसको टोटल ट्रांजैक्शन पे ट्वेंटी परसेंट चाहिए, टोटल प्रॉपर्टी उसने शुरुआत में सोची थी कि मैं पूरी प्रॉपर्टी बेचूंगा बीस परसेंट प्रॉफिट पे। हम एक ब्लैंक शीट ले लेते हैं। देखो उसने क्या सोचा था कि ये जो पूरी प्रॉपर्टी है इसके तीन टुकड़े कर लेते हैं, ठीक है, ये प्रॉपर्टी भी हंड्रेड बाय थ्री आएगी, ये प्रॉपर्टी भी हंड्रेड बाय थ्री आएगी, ये प्रॉपर्टी भी हंड्रेड बाय थ्री आएगी, ठीक है। अब ये उसने कॉस्ट कर दिया अलग अलग। अगर मैं पूरी ज़मीन बेचता हूँ सौ रुपये की, जिसका कॉस्ट प्राइस है हंड्रेड रुपीज़, ऐसा इसने सोचा था, अगर मैं इसको बेचूंगा तो यहाँ पे मुझे प्रॉफिट मिलेगा, प्रॉफिट परसेंट उसने जो सोचा था वो ट्वेंटी परसेंट सोचा था। तो इसका मतलब प्रॉफिट परसेंट का फॉर्मूला होता है profit upon CP into hundred, यही होता है। तो उसने क्या किया था कि profit percent is equals to, उसने यहाँ पे S P minus C P upon C P multiplied with hundred, उसने कहा था मैं ये पूरी ज़मीन अगर बेचूंगा एस पी सेलिंग प्राइस, तो उसने एक सेलिंग प्राइस डिसाइड की थी। उसने सेलिंग प्राइस क्या डिसाइड की थी, इसको देखिएगा। उसने सेलिंग प्राइस डिसाइड की थी कि अगर मुझे ट्वेंटी परसेंट चाहिए तो मैं इस सौ रुपये वाली ज़मीन को, ठीक है, कितने में बेच दूंगा, तो ये निकाल लेते हैं, तो ये हो जाएगा twenty into hundred by hundred, सौ से सौ कट गया और एस पी माइनस हंड्रेड, तो उसने कहा था कि मैं इस पूरी ज़मीन को एक सौ बीस रुपये में बेचूंगा।
उसको सेलिंग प्राइस, उसको कितना, उसको सेलिंग प्राइस चाहिए था 120, बट यहाँ पे अब देखो उसको प्रॉफिट, मतलब कुल मिला के अगर वो यहाँ पे देखा जाए तो वो प्रॉफिट कितना कमाना चाह रहा था, तो प्रॉफिट चाह रहा था बीस, सौ रुपए की जमीन पे मुझे 20 रुपए प्रॉफिट हो जाए, वो चाह रहा था उसको 20 रुपीस का प्रॉफिट हो, इन ऑल टोटल ट्रांजैक्शन पे उसको 20 रुपीस का प्रॉफिट हो, ऐसा वो चाह रहा था, जो कि पॉसिबल नहीं हो पाया। क्या हुआ कि एक जो जमीन थी उस जमीन का जो एक टुकड़ा था वो उसने लॉस में निकाल दिया और यहाँ पे उसको 20% लॉस हुआ। मतलब यहाँ पे उसने ये टुकड़ा जो था कितने में बेच दिया, पीछे देख लेते हैं, उसने ये 80 बाई थ्री रुपीज में बेच दिया। डन। और उसको एक्चुअली बेचना था, अ, 120 रुपीज में, उसने 80 बाई थ्री रुपीज उसके पास आ गए। इसमें लॉस वाला अमाउंट है तो इसको अभी छोड़ देते हैं। डन। अब वो आपसे ये पूछना चाह रहा है, अगर आप ध्यान से देखें तो वो आपसे ये पूछना चाह रहा है कि अब उसके पास जो रिमेनिंग पोर्शन है, रिमेनिंग, रिमेनिंग पोर्शन जो है, और रिमेनिंग पोर्शन उसके पास है कितना, तो x बाय थ्री पार्ट को वो बेच चुका है। अब उसके पास two x by three portion है, two x by three portion है। डन। तो ये two x by three portion इसके पास है। चलिए, तो x बाय थ्री पार्ट को उसने पीछे बेचा था, हम यहाँ पे आ जाते हैं, ये देखिएगा x बाय थ्री पार्ट उसने बेचा था, अभी भी उसके पास two x by three part है। अब वो ये पूछ रहे हैं वो इस पोर्शन को कितने प्रॉफिट में बेचे सो that उसका जो प्रॉफिट परसेंट आए, मतलब कुल मिला के वो कह रहे हैं इसका सेलिंग प्राइस कितना होना चाहिए, what should be the selling price, ऐसा मान लीजिए। यहाँ वो बोल रहा है कि मेरा जो प्रॉफिट परसेंट है इन ऑल 20% ही आए, ठीक है, जो वो चाह रहा था, ये जो वो कमाना चाह रहा था 20 रुपीस, वो 20 रुपीस का प्रॉफिट निकल के आए, तो वो कितने में इस जमीन को बेचे, ठीक है, कितने प्रॉफिट परसेंट में बेचे। तो कुल मिला के अब वो तुमसे प्रॉफिट परसेंट पूछ रहे हैं, वो तुमसे ये बोल रहे हैं कि प्रॉफिट परसेंट आप बताइए, ठीक है, प्रॉफिट परसेंट आप बताइए, हमें तो अभी भी वही 20 रुपए चाहिए, प्रॉफिट हमें अभी भी 20 रुपए चाहिए, तो ऐसा वो बोल रहा है। देखो ऑलरेडी रिमेनिंग पोर्शन हमारा टू एक्स बाई थ्री जो बचा हुआ है, इस रिमेनिंग पोर्शन का कॉस्ट कितना है, तो cost of the remaining portion अगर मैं यहाँ लिख दूं cost of remaining portion R dot P लिख रहा हूं, तो मतलब टू एक्स बाई थ्री का कॉस्ट कितना है, तो टू एक्स बाई थ्री का कॉस्ट देखिएगा, टोटल जमीन का कॉस्ट था 100 रुपए, 100 रुपए में से अब जो रिमेनिंग कॉस्ट है वो है टू हंड्रेड बाई थ्री, तो टू हंड्रेड बाई थ्री ये रिमेनिंग कॉस्ट है, मतलब ये अब सीपी है, the cost price of remaining portion, ऐसा हम बोल देते हैं, ठीक है। यहाँ पे हम सब कुछ रब करके यहाँ पे सीपी लिख देते हैं। तो cost price of remaining portion, Done. RP is 200 by 3 rupees. This is the cost price. वो कह रहा है आप बताइए प्रॉफिट परसेंट कितना होना चाहिए अगर मैं ऐसा बोलता हूं कि selling price should be greater, selling price अब ज़्यादा होनी चाहिए, तो कॉस्ट प्राइस से सेलिंग प्राइस ज़्यादा चाहिए, मुझे प्रॉफिट कमाना है, ठीक है, तो selling price minus cost price upon CP into hundred. वो कह रहा है आप बताइए सीपी, सीपी तो 200 बाई 3 फिक्स है, ठीक है, तो सीपी कितना है, CP is 200 by 3 upon CP is 200 by 3 multiplied with 100। Profit percent कितना होना चाहिए, ये वैल्यू हमें निकालनी है, माइनस अब सेलिंग प्राइस एसपी में कितना रखूं, इस जमीन की एसपी में कितना रखूं, ठीक है, ये एसपी अब हमें कैलकुलेट करना है, तो ये एसपी सबसे पहले हम कैलकुलेट करेंगे, ये यहाँ पे सब्सटीट्यूट करेंगे, हमारा आंसर आएगा। तो सेलिंग प्राइस में ऑलरेडी मुझे कितना मिल चुका है, तो सेलिंग प्राइस अगर मैं देखूं तो मुझे 80 बाई 3 का अमाउंट मिला था, ठीक है। अब 80 बाई 3 रुपीज मुझे मिल चुके, मुझे मिलना कितना चाहिए था, तो सेलिंग प्राइस एक्चुअल में क्या होनी चाहिए थी, तो सेलिंग प्राइस एक्चुअल में कितनी होनी चाहिए थी, अगर हम यहाँ आ जाते हैं तो वो 120 रुपये होनी चाहिए थी। Selling price should be 120 rupees. अभी क्या मैं ऐसा बोल सकता हूं कि 120 में से मुझे ऑलरेडी 80 बाई 3 रुपीज मिल चुके हैं, ठीक है, तो 80 बाई 3 रुपीज मुझे मिल चुके हैं। इसका मतलब अगर मैं इधर देखूं तो 3 0 टाइम्स 0, 3 2 टाइम्स 6, 3 3 टाइम्स 9 और 3 3 1 टाइम्स इज 3, ठीक है, माइनस एट्टी रुपीज अपॉन 3। मुझे अभी कितने और मिलने चाहिए, 120 रुपये मुझे बेचना है, मुझे उसमें से 80 बाई 3 अमाउंट मिल चुका है, मुझे और कितना मिलना चाहिए था, तो 360 में से अगर 80 गए तो ये तुम्हारा हो जाएगा 280, 280 बाई 3। डन। तो मुझे 280 बाई 3 और मिलना चाहिए, तो ही तो मैं टोटल 120 रुपये कमा पाऊंगा। तो अब मुझे एक्चुअल में 280 बाई 3 रुपीज और मिलने चाहिए, मतलब इतना मुझे बेचना है, कितना, 280 बाई 3, तो 280 बाई 3 डन। तो मुझे अब जमीन बेचनी है, जितना मुझे और चाहिए 280 बाई 3 और चाहिए, तो 280 बाई 3 में मैं अपनी जमीन बेचूंगा। एक्चुअल उस जमीन की कीमत है 200 बाई 3, 200 बाई 3, तो ये हमारा आ जाएगा 80 बाई 3 अपॉन 200 बाई 3 मल्टीप्लाइड विथ 100, और इसको सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा हमारा 80 by 3 multiplied with 3 by 200 multiplied with 100।
देखिएगा दो जीरो से ये दो जीरो कट गए, थ्री से ये थ्री कट गया और इस टू से ये एट्टी कटा, तो यहाँ पे आंसर आ रहा है फोर्टी। तो that means profit percent should be forty. थोड़ा सा जरूर आपको लेंदी लग रहा होगा बट आंसर हमारा फोर्टी परसेंट आएगा। किया क्या है मैं एक बार दोबारा बता देता हूं। देखो बड़े शॉर्ट में अगर हम बात करें तो सबसे पहले उन्होंने जो एक पार्ट बेचा है, मैं इसलिए सर्कल बना बना के बताया, जो एक पार्ट बेचा है वो एक्स बाय थ्री पार्ट था। इस एक्स बाय थ्री पार्ट की कीमत थी हंड्रेड बाय थ्री, ठीक है। इसके ऊपर मैंने लॉस कैलकुलेट किया और उस लॉस से मैंने एसपी निकाला कि मैंने ये जो ज़मीन बेची, कौन सी वाली, ये हंड्रेड बाय थ्री वाली जो ज़मीन बेची, इसको मैंने बेसिकली एट्टी बाय थ्री रुपीज़ में बेच दिया। तो इतना पैसा तो मेरे पास आया होगा, ये भी पैसा है। अब मुझे टोटल ज़मीन के ऊपर, ये देखो, ये मेरी इच्छा थी कि टोटल जो ज़मीन थी उस पर मैं बीस रुपये कमाऊं और इस ज़मीन को एक सौ बीस रुपये में बेचूं, ये मैंने सोचा था, बट ऐसा नहीं हो पाया। अब हाँ, लेकिन ऐसा है कि एक सौ बीस रुपये में से मेरे पास एट्टी बाय थ्री रुपीज़ आ चुके थे, मुझे अब to eighty by three rupees और चाहिए, ठीक है। तो अब जो बचा हुआ पोर्शन है, ये बचा हुआ पोर्शन मैं to eighty by three rupees में बेच दूंगा, ठीक है। तो सेलिंग प्राइस यहाँ पे जो मैंने क्वेश्चन मार्क लगाया है, तो selling price should be rupees two eighty by three. Done. ये सेलिंग प्राइस मैंने डिसाइड की, रिमेनिंग पोर्शन है टू एक्स बाई थ्री, इसको अगर मैं इतने अमाउंट में बेचूंगा तो जाके मुझे एक सौ बीस रुपये इन ऑल टोटल मिल जाएंगे जो मैंने शुरुआत में सोचे थे। तो यहाँ पे प्रॉफिट परसेंट क्या होना चाहिए, ठीक है। तो सेलिंग प्राइस, ठीक है, सेलिंग प्राइस हम ऑलरेडी डिसाइड कर चुके थे ऊपर, तो सेलिंग प्राइस 280 बाई थ्री हमने यहाँ पे सब्सटीट्यूट किया, माइनस two hundred by three, two hundred by three, ठीक है। प्रॉफिट परसेंट हमने 40% निकाला, तो पी परसेंट हमें बेसिकली निकालना था, तो ये पी परसेंट हमने यहाँ पे निकाल लिया। डन। ये पी परसेंट हमारा आया, कितना आया, 40। तो P percent is finally 40, ठीक है। या ऐसा बोल ले प्रॉफिट शुड बी 40%, ठीक है। Profit percent is, profit percent is should be, हमें 40% रखते हुए कैलकुलेशन करना पड़ेगा, हम जो कमाना चाह रहे थे वो हमें मिल जाएगा। क्लियर है? चलिए मूव करते हैं सेकंड क्वेश्चन पे। सेकंड क्वेश्चन क्या कह रहा है, इसको रीड करते हैं। सबसे पहले ये कह रहा है the selling price and the marked price of an article, किसी आर्टिकल का बेचने वाला कॉस्ट, ठीक है, सेलिंग प्राइस, और अपने मन से उसके ऊपर चिपकाने वाला स्टिकर मार्क्ड प्राइस। तो सेलिंग प्राइस और मार्क्ड प्राइस एक आर्टिकल का आपको दिया हुआ है, तो सेलिंग प्राइस और मार्क्ड प्राइस मुझे दिया हुआ है। If the article is marked 65% above the cost price, और ये जो मार्क्ड प्राइस इन्होंने दिया है कितना दिया है, वन सिक्सटी फाइव रुपीज एक्स। मुझे पता है कि ये जो मार्किंग की हुई है ये मार्किंग एक्चुअली कॉस्ट प्राइस की 65% अबव मार्किंग की है। मतलब आर्टिकल का कॉस्ट प्राइस जो था उस कॉस्ट प्राइस का 65% कैलकुलेट करके एडअप कर दिया गया है। If the article is marked 65% above the cost price and a discount of rupees 198 is given, और अगर मैं पूरे प्रोडक्ट के ऊपर 198 रुपीस का डिस्काउंट दे दूं तो then find the profit on the article. आप बताइए इस आर्टिकल पे प्रॉफिट कितना होगा। देखो क्या बोल रहा है, इस चीज को हम समझते हैं ऐसे। पहले तो वाइट लाइंस को हम मिटाते हैं, पेन का कलर चेंज कर लेते हैं सो that हमें चीज़ें बहुत अच्छे से समझ आए कि क्वेश्चन को कैसे अटेम्प्ट करना है। यहाँ पे मैंने लिख लिया सॉल्यूशन। अब समझना, देखो मुझे selling price of an article दिया, selling price of an article मुझे पता है इज इक्वल्स टू, तो selling price of an article equals to ये हमें दिया है, कितना दिया है सेलिंग प्राइस रिस्पेक्टिवली वर्ड तो पहले दिया है वन थर्टी टू एक्स, ठीक है, और ये रुपीस में दिया है तो रुपीस यहाँ साइन लगा देता हूँ। चलो इधर देखना, फिर मुझे बोला उन्होंने कॉस्ट प्राइस, तो कॉस्ट प्राइस नहीं, उसके बाद इन्होंने बोला मार्क्ड प्राइस, तो marked price of an article ये हमें कितना बोला है कि भाई किसी प्रोडक्ट के ऊपर मैंने एक मार्क्ड चिपका दिया और मैंने उसको बेचा कितने में, तो मैंने बेचा तो 132x में है, marked price of an article मैंने स्टिकर लगाया था उसके ऊपर 165x का, डन, ठीक है, और ये भी रुपीस में दिया है। इसका मतलब मैंने कितने का डिस्काउंट दिया, क्या मैं इससे ये चीज़ निकाल सकता हूँ? तो मैंने डिस्काउंट दिया है 165, जितना मार्क्ड था उसको बेचा कम में, मतलब उसको डिस्काउंट दिया है। तो कितने का डिस्काउंट दिया देखना, 5 में से 2 गए तो 3, ये x, और 6 में से 3 गए तो 3। इसका मतलब मैंने जो डिस्काउंट दिया है प्रोडक्ट के ऊपर वो डिस्काउंट मैंने दिया है थर्टी थ्री एक्स रुपीस का, ऐसा मैं बोल सकता हूँ। इस क्वेश्चन से तो हमें ये समझ आया। If the article is marked 65% above the cost price and a discount of rupees 198 is given, देखो यहाँ पे हमें बोला है अगर डिस्काउंट 198 रुपीस का दिया है तो देखो मैं x निकाल सकता हूँ। ये बोल रहा है कि अगर मैं ऐसा बोलूं कि ये थर्टी थ्री एक्स की जो वैल्यू है ये 198 रुपीस है, क्वेश्चन में बोला है, मैंने नहीं बोला, क्वेश्चन में बताया है कि अगर मैं डिस्काउंट 198 रुपीस का दे रहा हूं, यहां से देखा हमने डिस्काउंट एक्चुअली दिया थर्टी थ्री एक्स का, तो उसकी जो अमाउंट की कीमत है वो 198 है। इससे हमें ये समझ आता है कि एक्स की जो वैल्यू है वो है 198 अपॉन 33, डन। तो इसका मतलब x हमारा आ गया 198 अपॉन 33।
क्या ये सॉल्व हो रहा है थ्री से? तो देखो हाँ ये थ्री से सॉल्व हो रहा है, तो इसको थ्री से पहले तो हम कटिंग करके सॉल्व कर देते हैं। देखिएगा ये थ्री से जाएगा, ये भी थ्री से जाएगा, तो ये वैल्यू हमारी आ जाएगी 11 times three into eleven is thirty three, three into six is eighteen and three into six is eighteen. Again eleven से ये 66 गया तो ये वैल्यू हमारी आ रही है 6। इसका मतलब जो मेरा x आया है, जो x इन्होंने दिया था वो 6 आया है। तो अगर x की वैल्यू 6 आई है तो therefore selling price of an article निकल आएगा। देखो कितना आर्टिकल का सेलिंग प्राइस आया, तो ये आया 132 मल्टीप्लाइड विद 6, तो ये आ गया हमारा 2 into six is twelve, twelve का 2 carry 1, 3 into six is eighteen and nineteen, nineteen का 9 कैरी 1, 792 रुपीज। ठीक है, और ऐसे ही हमें ये भी पता चल गया कि मार्क्ड प्राइस कितना है, तो marked price of an article भी हम निकाल सकते हैं। तो देखो सारी चीज़ें निकलती हुई जा रही हैं, हम पहले निकाल लेते हैं। 165 मल्टीप्लाइड विद 6, तो 6 into five is thirty, three carry, six into six is thirty six और प्लस 3 इज 39, 3 नौ सौ नब्बे। अब बात को समझना, कोई प्रोडक्ट के ऊपर मैंने स्टिकर लगाया नौ सौ नब्बे रुपये का, उस प्रोडक्ट को बेचा सेवन नाइन्टी टू रुपीज़ में, ऐसा इन्होंने बोला है। ठीक है, अब ये बोल रहा है if the article is marked 65% above the cost price. हमें ये पता है कि जो आर्टिकल का कॉस्ट था, हमें नहीं पता अभी आर्टिकल का कॉस्ट कितना है, अगर जो उस पर मार्किंग मैंने लगाई है वो 65% बढ़ा के लगाई है, मार्क्ड प्राइस का मतलब जो उसका सेल कॉस्ट प्राइस था, तो कॉस्ट प्राइस से 65% बढ़ा के दी है। तो मैं यहाँ पे बोल देता हूँ let the let the cost price of article, let the cost price of article be rupees X. अगर किसी प्रोडक्ट का एक्स कॉस्ट प्राइस था, हमें नहीं पता वो प्रोडक्ट मुझे कितने का पड़ा है, वो एक्स रुपीज का था। अगर मैं उस पर ये जो मार्किंग कर रहा हूं ये 65% बढ़ा के की है, दैट मीन्स अगर उस प्रोडक्ट का कॉस्ट सौ रुपये था, मैंने 65% बढ़ा दिया, मतलब मैंने 165% कर दिया। ठीक है, तो मार्क्ड प्राइस जो था वो अपने आप में 165% था, ये ऐसा बोलना चाह रहा है। डन। तो ये बोलना चाह रहा है the article is marked 65% above the cost price, तो ठीक है, कॉस्ट का कॉस्ट का 65%, तो अगर कॉस्ट प्राइस एक्स रुपीज थी और उसके एक्स रुपीज पे मैंने अगर one sixty sixty five percent बढ़ा दिया, तो दैट मीन्स मैं ऐसा भी बोल सकता हूँ कि ये जो बोलना चाह रहा है, ये बोलना चाह रहा है कि जो भी मार्क्ड प्राइस था, ये मार्क्ड प्राइस, ठीक है, मार्केट नहीं है यहाँ पे, मार्क्ड आएगा, देखिएगा एमपी लिख देते हैं, तो यहाँ पे आएगा मार्क्ड प्राइस, जो हमने स्टिकर लगाया था, ये मार्क्ड प्राइस उस कॉस्ट का 65% था।
डन। और ये कितना था, तो मार्क्ड प्राइस बेसिकली अभी हमने कैलकुलेट किया नौ सौ नब्बे रुपये, ये बोल रहा है कि ये नौ सौ नब्बे रुपये बेसिकली कितना था, तो ये था x plus sixty five x by hundred, ऐसा बोल रहा है ये, ठीक है। तो ये आपको x, x तो आप ऑलरेडी निकाल चुके हैं, x आपका x नहीं, इसको हम y ले लेते हैं। देखिए x तो हमें वहाँ पे दिया था, हम इसको y ले लेते हैं, ये ज़्यादा अच्छा है। तो हम ऐसा ले लेते हैं, let the cost price of an article be y। तो इस केस में ये आ जाएगा, यहाँ पे भी y और यहाँ पे भी 65% ऑफ y। तो y उसका actually cost price plus 65% of y, ऐसा ये बोल रहा है। डन। चलिए, तो यहाँ पे ये जो y है, इस y को हम यहाँ पे सब्सटीट्यूट कर देते हैं। तो इसको सॉल्व कर लो, y plus sixty five y by hundred, इससे आपको एक कॉस्ट प्राइस मिल जाएगी आर्टिकल की। आर्टिकल की कॉस्ट प्राइस कितनी आ रही है, चलो कैलकुलेट कर लेते हैं। तो ये आ रही है नौ सौ नब्बे is equals to hundred plus sixty five, मतलब one sixty five y upon hundred. Done. और इसको अगर सॉल्व करेंगे एक ब्लैंक शीट लेके, तो यहाँ पे हो जाएगा नौ सौ नब्बे मल्टीप्लाइड विथ हंड्रेड, नौ सौ नब्बे मल्टीप्लाइड विथ नौ सौ नब्बे multiplied with hundred upon one sixty five which is equals to y. Done. तो यहाँ पे ये कितना आ रहा है फाइनली, इसको आप सॉल्व कर लीजिए तो ये फाइव से कटता हुआ दिख रहा है, five one times is five, forty nine, five nine times is forty five, forty five eight times is forty और five, three times is fifteen and five three times is fifteen. तो यहाँ पे ये थ्री से कटता हुआ दिख रहा है, three six times is eighteen, again three six times is eighteen, three eleven times is thirty three, eleven six times is sixty six. तो y की जो वैल्यू आ रही है वो six into hundred, six hundred rupees आ रही है। देखिए इससे हमें क्या पता चला, इससे हमें ये पता चला कोई भी आर्टिकल की जो कॉस्ट प्राइस है वो सिक्स हंड्रेड रुपीज़ है, उसको हमने बेचा कितने का है, तो उसको हमने बेचा कितने का है ये पीछे आके देख लो, उसको हमने बेचा है सेवन नाइन्टी टू रुपीज़ में, तो उसको हमने बेचा है सेवन नाइन्टी टू रुपीज़ में। दैट मीन्स हमें प्रॉफिट कितने का हुआ, तो हमें प्रॉफिट हुआ है S P minus C P. Done. और हमें प्रॉफिट हुआ है seven ninety two minus six hundred, मतलब वन नाइन्टी टू रुपीज़ का। तो फाइनली ये हमारा आंसर आ जाएगा। तो हमारा जो प्रॉफिट है ये प्रॉफिट है वन नाइन्टी टू रुपीज़। डन। तो इस तरीके से हमने क्वेश्चन नंबर टू भी सॉल्व कर लिया। Then find the profit on the article. तो profit on the article is one ninety two rupees.
ये था आपका क्वेश्चन नंबर टू। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री क्या कह रहा है, तो क्वेश्चन नंबर थ्री को वॉच करिए। The cost of a piece of a land increases by 50% every year from 2005 onwards. ये कह रहा है अगर कोई लैंड का कॉस्ट 50% इंक्रीज हो रहा है 2005 से, तो if the difference in the cost price of the land between the third and the second year is rupees 67,500, then find the cost of the land in 2005. देखो हमें क्या गिवन है, हमें गिवन है difference between, difference between, difference between second year and third year. तो difference between third year, third year and second year in the price of the cost, ठीक है, कॉस्ट ऑफ द लैंड, वो डिफरेंस है 67,500 का, ठीक है, ये डिफरेंस अमाउंट दिया है। तो डिफरेंस अमाउंट बिटवीन, हमें बेसिकली डिफरेंस अमाउंट दिया है, तो difference amount between the third year and the second year of cost price of land, ऐसा इन्होंने ये स्टेटमेंट बोला था। डन। तो ये डिफरेंस अमाउंट दिया हमें, किसके बीच में, थर्ड ईयर और सेकेंड ईयर के कॉस्ट प्राइस ऑफ लैंड में, ठीक है। अब ये बोल रहा है कि इंक्रीज हो रहा है 50%, cost increases every year, increases every year, cost जो है वो हर साल बढ़ रही है, कितनी, 50% इंक्रीज हो रही है हर साल। तो आप बताइए लैंड का कॉस्ट टू फाइंड, हमें पता क्या करना है, तो हमें पता करना है cost of land, cost of land in 2005। तो मैं ऐसा बोल रहा हूं कि इसी को सपोजिशन कर लो, let the, let the cost price, let the cost price of land, of land in 2005 is rupees X. हम इसको मान लेते हैं कि एक्स रुपीज की जमीन थी, ठीक है, इस तरीके से हम कर सकते हैं। अब आगे समझना, अगर मैं बोलूं कि कॉस्ट प्राइस अगर एक्स रुपीज थी, हर साल बढ़ रहा है, तो increase in, increase in cost of land After first year, after first year that is in second year. तो कॉस्ट हम ऐसा भी तो लिख सकते हैं सिंगल सा statement, the cost of land in second year, ऐसा सा सिंपल सा स्टेटमेंट लिखते हैं, cost of land in second year कितना होगा। तो सेकेंड ईयर में जो कॉस्ट होगी वो पिछले साल से 50% बढ़ी हुई होगी। पिछले साल एक्स रुपीस थी, एक्स का 50% कितना होगा, तो वो होगा फिफ्टी एक्स बाय हंड्रेड। ठीक है, इतना ये जो बढ़ गया इस चीज को पुराने रेट में ऐड कर दो, तो ये ऐड करने पे तुम्हारी वैल्यू यहां पर आएगी hundred plus fifty is one fifty x by hundred. Done. ये होगा cost of land in second year. तो cost of land in second year हमें निकल के आ गया, तो cost of land in second year इतना रुपीस होगा। डन। इसके बाद देखना cost of land in third year, third year में उसी जमीन की कीमत अगेन पिछले रेट का 50% बढ़ जाएगा, और पिछला रेट था 150 एक्स बाय हंड्रेड, इसमें ऐड हो जाएगा। क्या ऐड होगा इसके अंदर, तो देखिएगा 150 एक्स बाय हंड्रेड में ऐड हो जाएगा कितना, तो ये आपका ऐड होगा इसका 50%, तो 50% ऑफ 50% ऑफ 150 एक्स बाय हंड्रेड, ये इसके थर्ड ईयर का कॉस्ट होगा। क्लियर? तो इस चीज को हम जब सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा 1.5x प्लस, यहां पे सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा 0 से ये 0 कटा, 0 से ये 0 कटा, तो यहां पर 5 इंटू फिफ्टीन हो जाएगा, 5 इंटू फाइव इज 25, ठीक है, 2 कैरी 75x अपॉन 100। डन। तो इस तरीके से ये वैल्यू आ गई। तो यहाँ पे 1.5x प्लस 0.75x अगर हम देखें तो 1.5x प्लस 0.75x, तो ये कीमत हमारी आ जाएगी टू पॉइंट टू पॉइंट पाँच प्लस पाँच दस ग्यारह बारह, तो बारह का दो और कैरी वन, तो two point two five x, ये हमारी कॉस्ट ऑफ लैंड होगी थर्ड ईयर में। तो cost of land in third year, हमने क्या किया समझना, ये क्या बोल रहा था, the cost of the piece of land increases by 50% every year from 2005 onwards if the difference in the cost price of the land between the third and the second year. अब सेकंड और थर्ड ईयर के बीच का डिफरेंस देखिएगा, तो सेकंड और थर्ड ईयर के कॉस्ट के बीच का difference, therefore difference of third year 2.25x minus, ठीक है, and the first year, second year, sorry third year and the second year, तो ये है 1.5x, 1.5x। इन दोनों के बीच का डिफरेंस ये बोल रहा है कितना है, इन दोनों के बीच का डिफरेंस, ये डिफरेंस हमें बोल रहा है 67,500 का डिफरेंस है। डन। इसको सॉल्व करने पे ये वैल्यू हमारी कितनी आ रही है, तो 2.25 में से अगर मैं 1.5 को माइनस कर दूं तो ये वैल्यू हमारी आ रही है फाइव, बारह, बाईस, हाँ बारह में से पाँच गए तो ट्वेल्व में से फाइव गए तो ये बचा सेवन। अगेन यहाँ पर टू ने कैरी दिया होगा तो 1.75x is equals to 67,500 ऐसे हो जाएगा। क्लियर है। और यहाँ से हमें एक x की वैल्यू मिल जाएगी और x हमने क्या लिया था, तो x हमने cost of the land in 2005 he value को लिया था। देखिएगा यहाँ पे हमें पता करना था कॉस्ट ऑफ लैंड इन 2005। हमने क्या बोला, let the cost price of the land in 2005 is rupees x. अब अगर 2005 में x था तो 2006 में x का 50% बढ़ गया होगा, तो x का 50%, ठीक है, ये तुम्हारा ईयर है 2006, 2005 पिछला था, 2006 में ये वैल्यू आएगी 150x by 100, जो कि हमारी वैल्यू 1.5x के आसपास आएगी। डन, 1.5x आएगी। फिर कॉस्ट ऑफ लैंड इन 2007, ठीक है, 2007 में हमने 150x by 100 का अगेन 50% निकाला, तो 150x by 100 का अगेन 50% निकाला, जो वैल्यू आई वो वैल्यू थी 75x by 100। इस वैल्यू को हमने ऐड किया किसमें, 1.5x के अंदर, ठीक है। इसको हमने जब ऐड किया तो ये वैल्यू हमारी आ रही है 1.5x प्लस 0.75x, मतलब 2.25x। तो cost of land in the third year 2007 का ये फिगर हमारे पास आया। डिफरेंस हमें बोला था, तो डिफरेंस हमें बोला था 2007 माइनस 2006 हम करेंगे, तो 2007 माइनस 2006 करेंगे, जिसका डिफरेंस हमें इन्होंने बोला था 67,500 का डिफरेंस है। पीछे यही हमसे बोला था 67,500 का डिफरेंस है। तो ये हमने सॉल्व किया, इसका डिफरेंस 1.75x is equals to 67,500 आएगा।
ठीक है, और अब इसको हम सॉल्व करेंगे तो x की वैल्यू फाइनली कितनी आ रही है, तो x की वैल्यू आ रही है 67,500 डिवाइडेड विथ 1.75, क्लियर। तो 1.75 इसको आप सॉल्व कर लीजिए तो ये x की वैल्यू आ जाएगी। फाइनली ये आएगा 67,500 मल्टीप्लाइड विथ 100 अपॉन 175, ठीक है। एक काम करते हैं, x की जगह पे हम लिख देते हैं 675 अपॉन 175 इंटू हंड्रेड इंटू हंड्रेड, थोड़ा सा सेपरेट करके लिखते हैं। तो अब देखो वैल्यू थोड़ी छोटी दिखेगी, इसको 5 से ऊपर नीचे अगर हम सॉल्व करते हैं तो 5 3 टाइम्स 15, ठीक है, और 5 5 टाइम्स 25, अगेन 5 1 टाइम्स 5, 5 3 टाइम्स 15 एंड 5 5 टाइम्स 25। अगेन इसको हम 5 से सॉल्व करेंगे तो 5 7 टाइम्स 35, 5 2 टाइम्स 10, 5 7 टाइम्स 25। तो ये आ गया 27 बाई 7, एक्स की वैल्यू आएगी 27 बाई 7 मल्टीप्लाइड विथ 4 0। इस तरीके से आपको चीजें करनी है सॉल्व। तो इसका आंसर हमारा डेसिमल में आ जाएगा, ये हमारा कितना आएगा, तो x की वैल्यू फाइनली जो कीमत हमारी आएगी seven into six is forty two, ये तो बहुत ज़्यादा हो रहा है, seven three times is twenty one, seven three times is twenty one, बचा कितना, तो 7 में से 21 गए, बचा 6, पॉइंट लगाया 60 आया, 7 के टेबल में 60, तो 7 9 टाइम्स होता है 63, 7 8 टाइम्स होता है, ठीक है। तो 3.8 हम मल्टीप्लाई कर देते हैं इसके साथ, डेसिमल्स तक सॉल्व करके देख लो अगर सॉल्व हो रहा है, कहाँ तक सॉल्व हो रहा है, मैक्सिमम 2 डेसिमल तक कर लेते हैं। तो 7 3 टाइम्स इज 21, ये बचा 6, पॉइंट लगाया 0, 7 8 टाइम्स इज 56, ठीक है, और फिर आ, ठीक है, चलो तो 7 9 टाइम्स होता है 63 ज़्यादा, तो 7 8 टाइम्स 56, ठीक है, ये 4 आ जाएगा, 0 40, 7 6 टाइम्स, 7 5 टाइम्स इज 35, बचा 5, अगेन 0 आप एक लगा सकते हो, तो 50, 7 के टेबल में 50 आपका आता है, 7 8 टाइम्स एंड 7 7 टाइम्स 49, तो 3.857 समथिंग यहाँ पे वैल्यू आ रही है। तो 3.857 तीन डिजिट्स तक मल्टीप्लाइड विथ 10,000, तीन जीरो नीचे ले लीजिए, तो ये वैल्यू जो आएगी जमीन की एक्स, ये आपका आ जाएगा three eight five seven, three eight five seven zero approximate value, approx मैं कहूँगा 40,000 के आसपास की वैल्यू आनी चाहिए। डन।
चालीस हज़ार के आसपास की हमने कहीं गलती की है क्या, एक बार हम चेक कर लेते हैं कि the cost piece, the cost price of the land increases by 50% every year from 2005 onwards. If the difference in the cost price of the land between the third and the second year is 67,500, then find the cost of the land in 2005. तो 2005 में वो कॉस्ट चालीस हज़ार के अप्रॉक्सीमेटली आ रही है हमारी, ठीक है। तो देखिएगा अगर cost of land x rupees थी, ये 50% हर साल बढ़ रही है, तो 2005 में अगर ये एक्स थी तो 2006, 2007 और 2008 भी हमें निकालना चाहिए था, क्योंकि first year, second year, third year, तो 2008 भी निकालना चाहिए था, इसलिए हमारा यहाँ पे कुछ यहाँ पे चेंजेस आ रहा है। क्लियर? तो यहाँ पे देखो फर्स्ट ईयर के बाद, तो ये फर्स्ट ईयर था 2005 के बाद जो फर्स्ट ईयर है, तो ये फर्स्ट ईयर था, फिर ये सेकेंड ईयर था और देन उसके बाद थर्ड ईयर आएगा। तो यहाँ पे एक बार हमें और करना चाहिए था, एक काम कर लेते हैं, कर लेते हैं इसको। चलो तो यहाँ पर इसको दो मिनट के लिए हम कर देते हैं इरेज। थर्ड ईयर का आपको कैलकुलेशन करना है ना, तो ये अप्रोक्सीमेटली इतना ना आके थोड़ा सा हम देखिएगा क्या कर सकते हैं हम। तो सब कुछ सही है, कुछ गलती नहीं है, सिर्फ first year, second year, third year में थोड़ा सा हमें यहाँ पे मिस्टेक हुआ है। तो यहाँ पे हम लोग ये चीज डिफरेंस वाला पार्ट यहाँ ना करते हुए हम कब करेंगे, चलो तो ये थर्ड ईयर में cost of the land in third year is 2.25x। ये थर्ड ईयर नहीं है, पहली बात तो ये है सेकेंड ईयर, तो ये था फर्स्ट ईयर, यहाँ पे सेकेंड ईयर, ये है आपका फर्स्ट ईयर, फिर था आपका सेकेंड ईयर, तो यहाँ पे ये थर्ड ईयर नहीं है, ये है आपका सेकेंड ईयर, और फिर था आपका cost of the land in, again यहाँ पे था आपका सेकेंड ईयर, ये सेकेंड ईयर का कॉस्ट आपका निकल आया था 2.25x, ठीक है। अब हमें एक cost of the land in 2008 निकालना है थर्ड ईयर का, तो इसके लिए cost of the land, cost of land in third year 50% दोबारा बढ़ जाएगा, तो ये हमारा आ जाएगा थर्ड ईयर का, और थर्ड ईयर का आएगा हमारा 50%, मतलब 2.25x जो हमारा आया है इसमें 50% और बढ़ जाएगा। किसका 50%? अगेन 2.25 का बढ़ जाएगा, ठीक है। तो 2.25x जो आया उसका 50% आप और इंक्रीज कर दो, तो ये वैल्यू हमारी कितनी आ रही है, तो ये वैल्यू हमारी कुल मिला के आएगी 2.25x प्लस 0.5 point five into two point two five, तो 2.25 इंटू 0.5 अगर मैं मल्टीप्लाई करता हूँ, ये देखना 5 बाई टेन को हमने लिख दिया है जीरो पॉइंट फाइव। अगर मैं मल्टीप्लाई करता हूँ तो 5 into five is twenty five, five into two is ten, eleven twelve, twelve का two carry one, five into two is ten and eleven, तो ये आ जाएगा आपका 1.125। तो यहाँ पे ये आ रहा है 1.125x, डन। और इन दोनों को ऐड करेंगे तो ये वैल्यू हमारी देखो 1.125 एडेड विथ 2.25, तो ये वैल्यू हमारी आ रही है सात तीन तीन, three point three seven five, three point three seven five x. इन्होंने जो डिफरेंस दिया है ना, वो इन्होंने ये वाला दिया हुआ है। कौन सा डिफरेंस दिया है? तो इन्होंने डिफरेंस दिया है 3.375x में से आप माइनस करो 2.25x को, थर्ड ईयर और सेकेंड ईयर, ठीक है। तो ये जो डिफरेंस है, ये डिफरेंस जब हम करेंगे तो ये 3.375 में से 2.25 जब हम माइनस कर रहे हैं तो ये दो, ये एक और ये एक, 1.125x आ रहा है। और इसकी वैल्यू उन्होंने बोली है 1.125x की 67,500 है, ये इन्होंने बोला है। यहां से आप x निकाल लो तो ये हमारा आ जाएगा 67,500 डिवाइडेड विथ 1.125। क्लियर? तो 1.125 अप्रोक्सीमेटली 60,000 के आसपास तुम्हारा जवाब आ रहा है। तो ये वैल्यू 60,000, जल्दी से मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ 60,000 रुपीज आ रही है या नहीं, ठीक है। तो 2005 में जो कीमत थी वो 60,000 रुपये थी। 50-50% इंक्रीज करके वो अगर आप देखते हैं तो थर्ड ईयर और सेकेंड ईयर का डिफरेंस जो है वो 67,500 आएगा। क्लियर? तो इस तरीके से आपको चीज़ें सॉल्व करनी थी। ये आपका 60,000 आ गया। रफ वर्क मैं यहाँ पे हटा देता हूँ। क्लियर? सो that बाद में आप लोगों को ये दिक्कत ना आए, सब कुछ क्लियर नोट्स आपको दिखे। चलिए, तो यहाँ पर हम इसको भी हाईलाइट कर देते हैं। ये डिफरेंस हमें दिया था, आंसर हमारा आ गया। क्वेश्चन बहुत आसान था। थर्ड क्वेश्चन तक हमारा हो गया है। मूव करिए फोर्थ क्वेश्चन की तरफ। तो फोर्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है इसको देखते हैं। चलो, तो फोर्थ क्वेश्चन में कह रहा है in an election there were only two contestant. कोई इलेक्शन हुआ, सिर्फ दो लोग आपस में फाइट कर रहे हैं, मतलब वोट लेने के लिए सिर्फ दो ही लोग आपस में आमने सामने खड़े हैं। The Democrats secured 35% valid votes more than the Republicans. If 6% of the votes were invalid, then what percentage of the total votes polled was in the favor of Democrats? ये क्या बोल रहे हैं? बेसिकली यहाँ पे ये लोग बता रहे हैं कि दो ही कंटेस्टेंट खड़े हुए थे, एक तो डेमोक्रेट, ठीक है, और एक थे आपके रिपब्लिकन्स।
ठीक है, तो in an election there were only the contestant, the Democrat secured 35% valid votes more than the Republicans. तो हमें नहीं पता रिपब्लिकन्स को कितने वोट मिले, तो हम यहाँ पे बोलते हैं let the number of votes, let the number of votes Republicans, Republicans got is X, ठीक है। तो हमें नहीं पता रिपब्लिकन्स को कितने मिले हैं, रिपब्लिकन्स को हम बोलते हैं एक्स नंबर ऑफ वोट्स मिले हैं, इनका 35% जो है वो मिले हैं डेमोक्रेट्स को। तो therefore the number of votes, the number of votes, the number of votes Democrats, Democrats got is the 65%, 35%, तो 35% ऑफ एक्स, तो 35x बाय 100 वोट्स किनको मिले? डेमोक्रेट्स को मिले। तो यहाँ पे कह रहा है in an election there were only two contestant, the Democrat secured 35% valid vote. Valid votes का मतलब होता है वो वोट जिनकी काउंटिंग है, जो कि खराब वोट नहीं है, सही वोट पड़े हैं, ठीक है। तो valid votes more than the Republicans, तो रिपब्लिकन्स को जो वैलिड वोट्स मिले हम उनको एक्स बोल देते हैं। The number of votes Democrat got the 35% of the Republicans, ये हमने बोल दिया। If 6% of the votes were invalid, ठीक है, अगर 6% वोट्स इनवैलिड हैं, चलो इसको समझना इसका मतलब क्या है। यहाँ पे अगर मैं ये बोल देता हूँ कि 100 है, क्या 100 है? वैलिड वोट्स, ठीक है। तो मैं ऐसा बोलता हूँ कि टोटल जो वोटिंग हुई है वो 100% है। तो यहाँ पे एक काम करते हैं, वाइट पेन से पहले तो हम लिख लेते हैं कि let, let the voting percentage is equals to 100%। मान लीजिए 100% वोटिंग हुई है, ठीक है, इसमें से 100% वोटिंग में से वैलिड वोट्स कितने हैं, क्योंकि वैलिड इनवैलिड वर्ड दिया है ना, तो 66% इनवैलिड है, तो वैलिड वोट्स कितने हैं, तो 100% में से 6% जो है वो इनवैलिड थे, वो हटा दो, तो वैलिड वोट आएँगे 96%। ये है वैलिड वोट्स, ठीक है। अब ये क्या बोल रहा है कि जो आपके ये थे कौन, रिपब्लिकन्स, इनको एक्स नंबर ऑफ वोट मिले हैं, तो डेमोक्रेट्स को उन एक्स का 35% बोला है। इसको ऐसे ना लिखते हुए हम एक काम ऐसा कर लेते हैं कि जब 96% अब हमारे वैलिड वोट्स आए तो हम वर्ड यूज करते हैं कि वैलिड वर्ड, वैलिड वोट्स, ठीक है। तो ये कह रहा है कि let, let Democrats, let D symbolize Democrats, ऐसा हम पहले तो एक लेटर देते हैं, लेट डी बी डेमोक्रेट्स, ठीक है, ये डेमोक्रेट्स है, And and D represent तो डेमोक्रेट्स हो गया और रिपब्लिकन्स को आर अगर बोल रहा है तो लेट आर बी रिपब्लिकन्स। अब देखना ये ये बोल रहा है कि दोनों को मिलके, किन दोनों को मिला के, डेमोक्रेट्स और रिपब्लिकन्स को मिला के जो वैलिड वोट्स आए हैं वो 96% वैलिड वोट्स हैं। और जो ये है the Democrats secured 35% valid votes more than the Republicans, ठीक है। तो अगर मैं रिपब्लिकन्स के आ, उसमें देखूं तो जो डेमोक्रेट्स हैं, डेमोक्रेट्स को ज़्यादा वोट मिले, ठीक है, ज़्यादा मिले। Democrat secure 30% valid votes more than, किनसे ज़्यादा, रिपब्लिकन से। तो डेमोक्रेट्स को रिपब्लिकन से ज़्यादा वोट मिले, कितने ज़्यादा मिले हैं, तो ये मिले हैं 35% ज़्यादा मिले, ऐसा हम बोल सकते हैं। देखो यहाँ से हम इन दो इक्वेशन को अगर सॉल्व करते हैं तो हम ऐसा बोल देते हैं कि इन दोनों को अगर मैं ऐड कर दूं तो 2 plus D is equals to 96 plus 35, मतलब 10 और 11, 11 का 1, कैरी 1, 10 और 3 13, 131% is equals to 2D। That means Democrats को जो वोट मिले हैं वो 131, 131 डिवाइडेड बाय 2 हम कर सकते हैं। तो हम ऐसा बोल देते हैं 131 डिवाइडेड बाय 2% जो है डेमोक्रेट्स को वोट मिले। तो ये हमारा percentage निकल के आ जाएगा 2 7 times 2 6 times 12, 2 6 times 12 and eleven 2 5 times 10.5%। तो डेमोक्रेट्स को जो वोट मिले हैं वो 65.5% है और रिपब्लिकन्स को जो वोट मिले हैं, रिपब्लिकन्स को जो वोट मिले हैं वो आ, आपके हैं कितने, 65.5 में से 35% हटा दो तो रिपब्लिकन्स को 65.5% में से आप माइनस कर दीजिए 35% को, तो इतने रिपब्लिकन्स को वोट मिले। तो ये है 0.5 और 5 में से 5 गए 0, 6 में से 3 गए 3, तो 30.5% जो वोट्स हैं वो रिपब्लिकन्स को मिले। हम ऐसे बहुत आसानी से चीज़ों को सॉल्व कर सकते हैं। यही हमसे पूछा था। क्या पूछा है? In an election there were only 2 contestant, the Democrat secured 35% valid votes more than the Republicans, ठीक है। If 6% of votes were invalid, then what percentage of the total votes polled was in the favor of Democrats? मैं कहूँगा कि डेमोक्रेट्स के फेवर में 65.5% आया, ये हमारा आंसर है। क्लियर है? तो यहाँ पे ये कैसे किया, ठीक है, इसको आपको समझ आना चाहिए। हमने क्या किया कुल मिला के, तो हमने सबसे पहले जैसा वर्डिंग्स बोले थे हमने लेटर्स को डिनोट कर दिया, इससे काम हो गया थोड़ा सा आसान। और ये देखो ये सॉल्व करने से आएगा, अगर नंबर ऑफ क्वेश्चंस आप सॉल्व करेंगे तो आपको चीज़ें समझ आने लगेंगी। हमने क्या डेमोक्रेट्स को डी से, रिपब्लिकन्स को आर से कर दिया, जैसा स्टेटमेंट बोला था वैसा लिख लिया। डेमोक्रेट्स और रिपब्लिकन्स को मिला के 96% वोटिंग हुई है जो कि वैलिड है, ठीक है। यहाँ पे क्लियरली वर्ड वैलिड यूज किया था, इसलिए हमने फिर चीज़ों में चेंजेस किया। वैलिड वोट्स का मतलब यहाँ पर टोटल अगर 100% वोटिंग हुई है ऐसा हम मान लेते हैं, तो उसमें से जो वैलिड वोटिंग है वो 96% है, और ये 96 वोटिंग दोनों में बटेगी, 96% डेमोक्रेट्स में भी रिपब्लिकन्स में भी। अब इन्होंने बोला है जो डेमोक्रेट्स हैं इनको ज़्यादा वोट्स मिले एज कंपेयर टू रिपब्लिकन्स, तो कितने ज़्यादा मिले, 35% ज़्यादा मिले। तो डी माइनस आर करके हमने दो इक्वेशंस बनाई, इन दोनों इक्वेशंस को हमने सॉल्व किया, ऐड किया, तो बेसिकली हमने ऐड किया इन दोनों को, तो ऑन एडिंग हमें मिला two D is equals to one thirty one percent और डी डेमोक्रेट्स का जो percentage निकल के आएगा वो 65.5% निकल के आ गया। रिपब्लिकन्स का भी आप ऐसे ही निकाल सकते हैं। डन। और इन्होंने हमसे पूछा था clearly what percentage of the total votes polled was in the favour of Democrats, तो इसी का हमने आंसर दिया। क्लियर? चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्थ के बाद हम मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ क्या कह रहा है। By selling an article at one by fourth of its actual selling price, ये बोल रहा है अगर मैं किसी आर्टिकल को सेल कर देता हूं तो selling price of an article is one by fourth of its actual price, one by fourth of actual selling price, ऐसा ही बोल रहा है। तो हम क्या यहां पे बोल सकते हैं, let the, let the actual, actual selling price that is equals to A dot S dot P, ऐसे हम एक शॉर्ट फॉर्म ले लेते हैं। ये है आपका एक्स रुपीस, मुझे अपना प्रोडक्ट एक्स रुपीस में बेचना था, लेकिन मैंने कितने में बेचा ये बोल रहा है हमने आर्टिकल बेच दिया, तो selling price of an article is one by fourth of the actual, X by four rupees में हमने बेच दिया प्रोडक्ट। ऐसा करने पे मुझे लॉस हुआ है, ये कह रहा है ऐसा करने पे मुझे लॉस हुआ है, तो what will be the profit percent, a trader incurs a loss of 50%। Trader को क्या हुआ, ट्रेडर ने जिस प्रोडक्ट को खरीदा था कुछ उसका कॉस्ट प्राइस होगा, तो मैं ऐसा बोलता हूं कि कॉस्ट प्राइस सीपी था, सीपी का उसको सिर्फ 50 परसेंट मिला। भाई 50 परसेंट अगर लॉस हो गया तो कॉस्ट प्राइस का 50 परसेंट तो मिला होगा। मान लो कोई चॉकलेट दस रुपए की है, मैंने उसको पांच रुपए में बेच दी, तो जो दस रुपए मैंने लागत लगाई थी, सीपी मेरा दस रुपए था, मुझे उस दस के बदौलत में पांच रुपए तो आए ना, फाइव रुपीज तो आए ना। तो लॉस वाली चीज इन्होंने दी है। इन्होंने बोला है अगर दुकानदार को फिफ्टी परसेंट लॉस होता है तो इसका मतलब कॉस्ट प्राइस का फिफ्टी परसेंट पैसा तो आएगा। ये कब आएगा? जब वो अपनी प्रोडक्ट को सेल करेगा। कितने में सेल करेगा? एक्स बाय फोर रुपीज में सेल करेगा। यहां से आप इस चीज को समझना क्लियर है। तो अगर वो अपने प्रोडक्ट को बेचता है तो सेलिंग अमाउंट जो है वो बराबर आएगा जो उसने कॉस्ट प्राइस लिया था उस कॉस्ट प्राइस का फिफ्टी परसेंट, उसी को तो हम लॉस बोलेंगे। क्लियर? तो हमने ये कर लिया। अब यहां से हम क्या कैलकुलेट कर सकते हैं? तो ये पूछ रहा है what will be the profit percent if the trader sells the article at its actual selling price. अच्छा चलो कॉस्ट प्राइस निकालते हैं। यहां से प्रोडक्ट की कॉस्ट प्राइस कितनी आई, तो प्रोडक्ट की कॉस्ट प्राइस है एक्स बाय फोर, ठीक है, ये हंड्रेड उधर जाएगा तो ये हो जाएगा, ये पूरा फ्रैक्शन उधर जाएगा, अभी मल्टीप्लिकेशन में उधर जाएगा तो हंड्रेड बाय फिफ्टी हो जाएगा। डन है ये चीज, पूरी उम्मीद करता हूं आपको समझ आ रही होगी। ठीक है, अब देखना ये जीरो से ये जीरो कट गया, फाइव से ये टेन कट गया टू टाइम्स, तो यहां पे इस टू से ये फोर कटेगा two times, that means cost cost price, that means cost price of product is कितना आया, तो ये आया x by two rupees. Product हमें पड़ा कितने का था, तो हमें प्रोडक्ट मिला एक्स बाय टू रुपीज में। अब ये क्या बोलना चाह रहा है, ये बोलना चाह रहा है कि मान लीजिए मैं अपने प्रोडक्ट को एक्चुअल कॉस्ट प्राइस पे बेच देता हूं तो प्रॉफिट परसेंट क्या होता। तो प्रॉफिट परसेंट का फॉर्मूला होता है profit upon CP multiplied with hundred. Done. और प्रॉफिट का मतलब होता है selling price minus cost price upon cost price multiplied with hundred. यही होता है प्रॉफिट परसेंट का मतलब। इस फॉर्मूले का अगर मैं यूज करता हूं, देखना, तो क्या मैं ऐसा बोल सकता हूं, व्हाइट पेन का यूज कर लेता हूं, क्या मैं ऐसा बोल सकता हूं कि यहां पे जो प्रॉफिट परसेंट है सेलिंग प्राइस, सेलिंग प्राइस वो कह रहा है एक्चुअल रेट पे बेच दी, एक्स रुपीज है मान लो सेलिंग प्राइस, तो एक्स माइनस और कॉस्ट प्राइस प्रोडक्ट की थी एक्स बाई टू, upon x by two multiplied with hundred. इस केस में वो पूछ रहा है प्रॉफिट परसेंट क्या आता, ठीक है। चलिए इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो ये हमारा आता है two x minus x is x by two, तो x by two x by two, तो प्रॉफिट परसेंट हमारा होता है x by two upon x by two into hundred. ये x by two x by two cut जाता तो हंड्रेड परसेंट मेरा आंसर आता, प्रॉफिट परसेंट की वैल्यू आती हंड्रेड। अगर मैं एक्चुअल प्राइस में अपने प्रोडक्ट को बेच देता, अभी मैंने क्या किया है, मैंने एक्चुअल प्राइस में नहीं बेचा है, मैंने किस प्राइस में बेचा है, एक्चुअल प्राइस का one by fourth part, one by fourth of actual price done है। तो इसलिए मैंने एक्चुअल प्राइस को एक्स लिया था। वो कह रहा है अगर मैं प्रोडक्ट एक्चुअल प्राइस में बेच देता तो मुझे प्रॉफिट क्या होता। तो इसके लिए क्योंकि प्रॉफिट परसेंट में सीपी हमें नहीं पता था, तो सबसे पहले तो हमने प्रोडक्ट की सीपी निकाली, ठीक है, और सीपी निकालना ही हमने एक्स बाई टू रुपीज, इस सीपी की जगह पे सीपी डाला, एसपी तो हमें बताया था एक्चुअल प्राइस एक्स रुपीज डाल दीजिए, तो यहाँ पे हंड्रेड परसेंट का हमें प्रॉफिट होता। क्लियर है? क्वेश्चन नंबर फाइव आपके सामने हो गया सॉल्व। मूव कर लीजिए क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कह रहा है ये देखिएगा, ये कह रहा है an electric room heater is sold at rupees dollar eight eighty after a reduction of twelve percent in its price. उसका एक्चुअली जो प्राइस था अगर मैं उसमें बारह परसेंट कमी पे कर दूं तो हीटर को हमने बेच दिया। What was the original price in the dollars before the reduction? अब ये पूछना चाह रहा है कि एक्चुअल ओरिजिनल प्राइस क्या थी, तो हम बोलते हैं यहाँ पे let the let the original price, let the original price is equals to rupees, यहाँ नहीं आएगा, यहाँ डॉलर आएगा, इन्होंने डॉलर में बात की है, तो देखो डॉलर का साइन, ठीक है, तो let the original price be x dollar, ठीक है, हम ऐसा मान लेते हैं कि उसकी जो ओरिजिनल प्राइस थी वो एक्स डॉलर थी। अब इस एक्स डॉलर में अगर मैं ट्वेल्व परसेंट का रिडक्शन कर दूं, तो इन्होंने बोला है reduction in original price, original price में अगर मैं रिडक्शन कर दूं, कितना रिडक्शन कर दूं, बारह परसेंट का, ठीक है। तो ये बोलना चाह रहा है कि कुछ इसकी एक एक्चुअल प्राइस है एक्स, अगर उसमें मैं कमी कर दूं, कितनी कमी कर दूं, इसी एक्स का अगर मैं ट्वेल्व परसेंट निकाल लूं, ठीक है, तो जो वैल्यू आएगी उतने का अगर रिडक्शन कर दूं तो ये प्रोडक्ट बिकेगा, कितने में बिकेगा, आठ सौ अस्सी रुपए में बिकेगा।
आप बताओ हमने कितना ओरिजिनल प्राइस रखा होगा प्रोडक्ट का, ठीक है। तो ये चीज हमारी सॉल्व करने के बाद कैसी आएगी देखना, x minus twelve x by hundred is equals to eight eighty. अब इसको सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा एक सौ बारह एक्स बाय हंड्रेड, तो ये वैल्यू हमारी आ जाएगी एक सौ बारह एक्स अपॉन हंड्रेड, ठीक है। तो हंड्रेड में से बारह गए, माइनस करना था आपने ऐड कर दिया। चलिए इधर देखिएगा, सौ रुपए में से बारह रुपए गए तो ये आ जाएगा hundred x minus twelve x which is equals to eight eighty. तो यहां पर सौ में से बारह गए तो ये आया दस में से दो गए आठ, नौ में से एक गया आठ, eighty eight x by hundred which is equals to eight eighty. Again x की वैल्यू आएगी eight eighty multiplied with hundred upon eighty eight, और एटी एट से ये एट एटी गए तो यहाँ पे आया टेन, इसका मतलब ये x जो था ये हजार था, हजार डॉलर। चीज समझ आ रही है? इन डॉलर्स बताना था, मैंने डॉलर्स में आंसर दिया है। कोई चीज हजार डॉलर की थी, उसमें अगर मैं बारह परसेंट रिडक्शन कर दूं तो वो प्रोडक्ट एट एट्टी का बिकेगा। आपसे यही पूछा था, इतना आसान लड्डू सवाल, क्वेश्चन नंबर सिक्स आपके सामने। क्लियर? चलिए मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंथ की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर सेवेंथ क्या कह रहा है इसको देखिएगा। A dishonest trader declares to sell his goods at a cost price but gives only 960 grams for every 1 kg. Find the error percentage. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस तरह के सवाल पूछे जाते हैं। देखना ये कह रहा है अ डिसऑनेस्ट ट्रेडर, एक गलत आदमी जो शॉप चला रहा था, जिसके मन में वो नहीं था कि वो जो बोल रहा है उस चीज को वो निभाए। कई शॉपकीपर्स या कई शोरूम वाले या कई बड़े लोग आपने देखे होंगे, वो लोग एडवर्टाइजमेंट कुछ और करते हैं, ठीक है। जब कस्टमर उनके पास जाता है तो वो उस एडवर्टाइजमेंट के ऊपर एक स्टार लगा के रखते हैं, ठीक है, कंडीशंस अप्लाई। और हमेशा यही होता है कि जो चीज़ दिखती है वो उतने में बिकती नहीं है, जब भी आप खरीदने जाते हैं चीज़ महंगी ही बिकेगी, ठीक है। अब यहाँ पे कैसी गलत एरर दिया है, यहाँ पे इन्होंने बोला है कि एक ऐसा ही कोई शॉपकीपर है वो डिसऑनेस्ट है। डिसऑनेस्ट मतलब वो, वो जो है अपना प्रोडक्ट जो बोल रहा है, वादा जो उसने किया उस वादे में अपनी चीजों को नहीं बेच रहा है, डिसऑनेस्ट है। उसने वादा किया था कि वो अपने सामान को बेचेगा कितने में, a dishonest trader declares to sell his goods at a cost price. उसने ये बोला था कि वो अपने प्रोडक्ट को उसी प्राइस में बेच देगा जितने में वो खरीद के ला रहा है।
ठीक है, तो देखो ना प्रॉफिट ना लॉस के पे उसने बोला कि मैं कितने में खरीद के लाया उतने में तुम्हें बेच दूंगा। लेकिन जब कोई उससे सामान खरीदने गया तो वो वन केजी की तरफ, मान लो शुगर खरीदने में गया, उसने वन केजी तोलने की जगह पे मुझे 960 ग्राम्स का वेट किया। इसमें क्या हुआ देखना, बात को समझना, वन केजी में टोटल 1000 ग्राम्स होते हैं, ठीक है। उसको एक्चुअल में क्या करना चाहिए था, मैंने शुगर मांगी उससे, उसको मुझे 1000 ग्राम शुगर देनी थी, उसने दी कितनी, तो उसने मुझे दी है 960 ग्राम्स। मतलब अगर मैं इसका डिफरेंस करूं तो ये हो जाएगा 1000 में से 960 ग्राम उसने मुझे दिया, 40 ग्राम उसने चोरी कर लिया। पैसा वो यहीं बचा रहा है, माल बचा रहा है वो अपना, ठीक है, दे उसी में रहा है कि जितने में वो खरीद के लाया उतने में बेच रहा है। उसने यही दिखाया मैं मैं दो रुपए में खरीद के लाया तो मैं दो रुपए में दे रहा हूं, लेकिन उस दो रुपए में वो जो क्वांटिटी दे रहा है वो कम दे रहा है। वो कितनी दे रहा है, मात्र 960 ग्राम दे रहा है, 40 ग्राम वो चोरी कर रहा है। यहां पे बात को समझना क्या है कि आ, शुगर, शुगर आ, या, या जो भी यहाँ पे गुड है ना, गुड्स बोला है, his goods at a cost price, तो हम बोलते हैं द, द कॉस्ट प्राइस, या कॉस्ट प्राइस अगर हम नहीं बोले तो कॉस्ट प्राइस की जरूरत ही नहीं है। यहाँ पे हम ऐसा बोल सकते हैं कि कितना उसने तोला, तो weight, weight of, weight of goods sold, जो उसने बेचा है उसका वेट जो है वो 960 ग्राम्स है, ठीक है। दैट मींस हम ऐसा बोल सकते हैं कि दैट मींस गुड्स रिड्यूस्ड या गुड्स जो उसने गलती की है, है ना, अगर हम गलती को बोलें, that means the error, that means error is 1000 gram तोलने की जगह उसने मुझे 960 ग्राम दिया, तो डिफरेंस इज 40 ग्राम्स, उसने मुझे 40 ग्राम कम दिया। हमसे क्वेश्चन में पूछा फाइंड द एरर percentage, तो एरर percentage का मतलब देखो, जिस भी चीज का percentage निकालना है वो चीज हमेशा ऊपर रहेगी। एरर कहाँ हुआ, एरर हुआ है 40 ग्राम का, तो कितने का डिफरेंस आया, डिफरेंस ऑन द एरर, ठीक है। उसको तोलना चाहिए था 1000 ग्राम, उसने तोला कितना, 960 ग्राम, ठीक है। तो एरर हुआ है, यही गलती हुई है, तो एरर percentage क्या है, तो उसको तोलना था एक्चुअल में 1000 ग्राम, ठीक है, उसने 1000 ग्राम में से 40 ग्राम चोरी की है, एरर गलती उसने 40 ग्राम की की है। तो उन्होंने यही पूछा कि बताइए उसने कितना percentage एरर किया, तो उसने 40 अपॉन 1000 ठीक है, मल्टीप्लाइड विथ हंड्रेड, तो दो जीरो से ये दो जीरो कट गए और यहाँ पे 40 और 10 डिवाइडेड, तो मतलब उसने 4% का एरर किया है। तो error percent is 4%, error percent is 4, ये हमारा आंसर होगा। मतलब वो 4% की चोरी कर रहा है, वो जो प्रोडक्ट दो रुपए का दिखा के दो रुपए में बेच रहा है, लेकिन उस दो रुपए में वो 4% का माल जो है वो बचा रहा है, ठीक है। तो वो इसमें क्या करेगा, वो ज़्यादा माल किसी और को भी बेच पाएगा। जो जो वो चोरी करता जा रहा है ये उसका स्टॉक बनता जा रहा है और उसी को वो आगे जाके बेचेगा, तो वहाँ पे वो प्रॉफिट कमा लेगा, ठीक है। तो यहाँ पे इस तरीके की चोरी को हमें पकड़ना था, एरर percentage हमने बता दिया। तो जिसका भी एरर percentage हमें बताना था वो चीज़ हमेशा ऊपर रहेगी अपॉन इनिशियल वैल्यू। कहाँ से उसने गलती की, आउट ऑफ 1000 ग्राम में से उसने गलती की है, क्लियर। उसने दिखाया 1000 ग्राम बट दिया कितना, 40 ग्राम कम दिया, तो यहाँ पर हमने 4% का एरर पकड़ा है, क्लियर। चलिए मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर एट्थ की तरफ। क्वेश्चन नंबर एट्थ क्या कह रहा है इसको देखिएगा। यहाँ पे कह रहा है a mock IIT JEE exam constitute of 150 questions। अब देखो एक एग्जाम है कौन सा जिसकी आप लोग तैयारी कर रहे हैं, IIT JEE की, तो फाउंडेशन की तैयारी कर रहे हैं। उसी तैयारी का, उसी एग्जाम का एक मॉक टेस्ट हो रहा है जिसके अंदर 150 क्वेश्चंस इन ऑल है, टोटल 150 क्वेश्चंस आपको मिले हैं। Each correct answer fetches 4 marks. अगर आपने सही जवाब दिया हर क्वेश्चन का आपको 4 मार्क्स मिलेगा। इसका मतलब पेपर टोटल हुआ 600 मार्क्स का। क्लियर है ये चीज़। तो 4 को जब मैं 150 से मल्टीप्लाई करूंगा तो यहाँ पर आप देखना हर एक क्वेश्चन अगर आप अटेम्प्ट करते हैं, सही करते हैं, तो क्वेश्चन पेपर जो है वो टोटल 600 मार्क्स का है। There is a penalty of 2 marks for every incorrect answer. अगर आपने कोई भी गलत जवाब दे दिया तो आपके 2 मार्क्स कट जाएंगे। And a penalty of 1 mark for every unattempted question. और जो क्वेश्चंस आपने अटेम्प्ट नहीं किए हैं उसकी भी पेनल्टी है, एक, एक मार्क्स उसके कटेंगे। Find the percentage of marks scored by the student by attempting 150 questions of which 33 one by three percent are incorrect. अब आप बताओ, एक स्टूडेंट है, उसने टोटल इन ऑल कितने क्वेश्चंस अटेम्प्ट किए हैं, उसने अटेम्प्ट ही 120 क्वेश्चंस किए हैं, ठीक है। अब देखो 150 क्वेश्चंस का पेपर था, उसमें से अटेम्प्ट ही 120 क्वेश्चंस किए हैं, 30 क्वेश्चंस अटेम्प्ट नहीं किए हैं, तो 30 क्वेश्चंस ना अटेम्प्ट करने के मार्क्स कटेंगे। सबसे पहली बात तो 1 1 मार्क्स ईच, ठीक है, तो 30 मार्क्स तो वो जाएंगे इसके। अब इसमें क्या है कि 120 क्वेश्चन जो उसने अटेम्प्ट किए थे जिसमें से 33 1 बाई थ्री परसेंट Questions, total number of questions का इतना percentage, इतना पार्ट जो है वो गलत है। अब गलत होने के भी मार्क्स कटेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर इस प्रकार का एक सवाल है, एक काम करते हैं, चलो इसको सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले हम गिवन पार्ट लिख लेते हैं। तो यहाँ पे हम लिखते हैं सॉल्यूशन, और आपको जो गिवन है पहले हम उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो total number of questions, total number of questions ये है 150, डन। तो इसका मतलब टोटल मार्क्स ऑफ 150 क्वेश्चंस, ठीक है। अब 150 क्वेश्चंस टोटल दिए हैं, तो पेपर कितने मार्क्स का है इन ऑल, तो ये है 150 मल्टीप्लाइड विथ 4, चार चार मार्क्स का एक क्वेश्चन है, तो टोटल पेपर जो है वो 600 मार्क्स का है, ऐसा ये बोल रहा है। चलो इसके बाद यहाँ पे गलत जवाब देने के 2 मार्क्स डिडक्ट होंगे। Deduction, deduction, deduction on incorrect answer, तो जो गलत दिया है इनकरेक्ट आंसर, डन, उस इनकरेक्ट आंसर के 2 मार्क्स आपके डिडक्ट होंगे। चलिए ठीक है, इसके बाद ये क्या बोल रहा है, तो इसके बाद ये बोल रहा है अगर आपने कोई क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं किया तो deduction on not attempting any question, deduction on non attempting, ठीक है, non attempting of questions, non attempting, ठीक है। तो अटेम्प्ट, अटेम्प्ट ना करने का डिडक्शन 1 मार्क्स है, ये ऐसा बोल रहा है। अब इसमें से if 120 questions are, if 120 questions are attempted, जैसा ये बोल रहा है कि अगर मान लीजिए 120 क्वेश्चंस अटेम्प्ट, अटेम्प्ट किए हैं तो 30 क्वेश्चंस अटेम्प्ट नहीं किए तो 120 क्वेश्चंस आर अटेम्प्टेड। इसका मतलब, इसका मतलब हम कहेंगे कि 30 क्वेश्चन, दैट मींस हम ऐसा करते हैं, यहाँ पे लिख देते हैं कॉमा डाल के, that means, that means 30 questions, 30 questions are not attempted, are not attempted. Therefore हम यहाँ पे ऐसा बोलते हैं कि इसी कारण से therefore deduction of not of not attempting of not attempting questions, ये डिडक्शन होना चाहिए। थर्टी क्वेश्चन जो अटेम्प्ट नहीं किए हैं तो वन वन मार्क्स इन्होंने बोला है यहाँ पे, कहाँ पे, for every incorrect answer and penalty of one marks for every unattempted question. तो अनअटेम्प्टेड क्वेश्चन जो है नॉट अटेम्प्टिंग, थर्टी इंटू वन मतलब थर्टी मार्क्स तो यहाँ पे सबसे पहले डिडक्ट होंगे, तो थर्टी मार्क्स तो ये गए, डन। अब इसमें ये बोल रहा है कि उसने अटेम्प्ट किए हैं 120 क्वेश्चन जिसके 33 वन बाय थ्री परसेंट मतलब 100 बाय थ्री परसेंट, तो 120 questions also given, also, also deduction on, also deduction on incorrect answer, on incorrect answer. तो इनकरेक्ट आंसर पे भी डिडक्शन होगा और ये डिडक्शन कितना होगा, तो उसने अटेम्प्ट किए थे 120 इन ऑल, तो 120 का जो उसने अटेम्प्ट किया उसका 100 बाय थ्री परसेंट, तो 100 बाय थ्री परसेंट, वन बाय हंड्रेड, डन। और ये वैल्यू हमारी निकल के आएगी थ्री फोर टाइम्स ट्वेल्व मतलब 40, ठीक है, और 100 से 100 कट गए, इसका मतलब 40 मार्क्स ये डिडक्ट होंगे। अब आप चीज समझना, यहाँ पर हम यूज कर लेते हैं दूसरे कलर का पेन, एक तो ये डिडक्शन लगेगा, एक ये डिडक्शन लगेगा, डन। तो 600 मार्क्स का पेपर था, 600 मार्क्स में से 30 मार्क्स तो पहले ये हटा दीजिए। अब यहाँ पे जो मार्क्स आए उसमें से 40 मार्क्स आपके डिडक्शन, इसके डिडक्शन हुए, काहे के जो उसने इनकरेक्ट किए, ठीक है। तो 120 क्वेश्चन में से, अच्छा ये मार्क्स नहीं है, ये 40 क्वेश्चंस हैं, तो बेसिकली यहाँ पे पहले तो इसको फिर से अभी सॉल्व हमें करना पड़ेगा। तो यहाँ पे ये होगा also deduction on incorrect answer, ये है 120 मार्क्स फॉर, अ, इसने 120 क्वेश्चंस में से इतने गलत किए, तो 40 क्वेश्चंस, और यहाँ पे हम लिख सकते हैं 40 क्वेश्चंस कितने मार्क्स कटेंगे, तो 40 क्वेश्चंस जो थे उसके गलत थे, तो 40 क्वेश्चन जो गलत थे, गलत की पेनल्टी लगी है 2, तो 2 मार्क्स की यहाँ पे पेनल्टी लगी, इसका मतलब 80 मार्क्स का डिडक्शन होगा। क्लियर? तो ये 80 मार्क्स का डिडक्शन हुआ, तो इसको मैं हाईलाइट कर देता हूं। तो एक डिडक्शन तो हुआ 80 मार्क्स का और दूसरा डिडक्शन हुआ है आपका 30 मार्क्स का। अभी इसके बाद इन्होंने हमसे क्या पूछा है, find the percentage of the marks scored by the student by attempting 120 questions. तो अब आप बताओ, find the percentage of the marks, marks उसको जो मिले, ठीक है, उसका percentage निकालना है, तो उसको मार्क्स कितने मिले। तो 600 मार्क का पेपर देखिएगा, यहां पे मैं कह रहा हूं टोटल मार्क्स, यहां पे ये आएंगे टोटल मार्क्स, टोटल मार्क्स जो उसको मिले हैं वो फाइनली उसको मिले हैं, तो marks he got, total marks he got, यहाँ पे क्लियरली हम मेंशन कर देते हैं टोटल मार्क्स ही गॉट। जो भी ये स्टूडेंट था इसको इसके एग्जाम में कितने मार्क्स मिले, तो 600 मार्क का पेपर, 600 में से 30 मार्क तो उसके गए जो उसने क्वेश्चन छोड़ दिए, ठीक है, प्लस, अ, इसमें से माइनस होंगे 80 मार्क्स जो उसने गलत अटेम्प्ट किए, तो 600 में से 30 और 80 ये कटा, उसके मार्क्स कितने आए फाइनली, तो 30 प्लस 80 ये आपका आ जाएगा 600 माइनस 110 मार्क्स, तो यहाँ पे उसको मिले हैं 90 और 490। आप इसको समझिएगा, 490 प्लस 10 इज 500 और 600, तो टोटल 490 मार्क्स उसको मिले। अब percentage ऑफ मार्क्स अगर निकालने हैं तो देयरफॉर percentage हम कैसे निकालेंगे, तो उसको जो मार्क्स मिले हैं 490 वो उसको मिले हैं 600 में से, और इसका percentage निकालना है तो इसका percentage आपका आ जाएगा 100। क्लियर। अभी यहाँ पे दो जीरो से ये दो जीरो गए, ठीक है, और 490 बाई 6, तो यहाँ पे कहीं ना कहीं हम गलती कर रहे हैं, दो मिनट होल्ड करिए, देख लेते हैं। A mock IIT JEE exam constitute of 150 questions, each correct answer fetches 4 marks. अच्छा, करेक्ट आंसर के 4 मार्क्स भी तो मिलने हैं, तो करेक्ट आंसर के 4 मार्क्स मतलब 6 मार्क्स का पेपर है, तो deduction on incorrect answer is 2 marks, तो डिडक्शन ऑन नॉन अटेम्प्टिंग, तो deduction on incorrect answer is 2 marks and the deduction of unattempting questions is 1 marks. यही दिया हमें। देखिएगा, there is a penalty of 2 marks for every incorrect answer and a penalty of 1 mark for every unattempted question. ठीक है, तो उसने सबसे पहले तो अनअटेम्प्टेड कितने, तो out of 120 questions are attempted, that means 30 questions are not attempted, और 30 क्वेश्चंस के 1 मार्क्स मतलब 30 मार्क्स तो ये डिडक्ट होंगे। तो सबसे पहले तो 600 में से 30 गया, तो 600 में से 30 मतलब 120 क्वेश्चंस में से उसने 30 क्वेश्चंस छोड़ दिए, 150 में से 30 छोड़ दिए, 120 क्वेश्चन, ठीक है, तो 30 मार्क्स तो डिडक्ट होने, ये फिक्स है। फिर उसके बाद also deduction on incorrect answer, तो गलत आंसर दिया मतलब उसने कितने क्वेश्चन गलत अटेम्प्ट किए, 120 जो अटेम्प्ट किए उसका 100 बाई 3% निकाला, तो 120 का 100 बाई 3% आएगा, मतलब 40 क्वेश्चंस उसने गलत अटेम्प्ट किए हैं, और 40 क्वेश्चन जो गलत अटेम्प्ट किए हैं उसके उसको 2 मार्क्स मिलेंगे, ठीक है, इसका मतलब उसको 80 मार्क्स मिले। अब 40 क्वेश्चंस तो उसने अटेम्प्ट किए थे 120 क्वेश्चन, जिसमें से 40 क्वेश्चंस गलत थे, मतलब सही कितने थे, तो 80 क्वेश्चन सही थे, तो 80 क्वेश्चंस के मार्क्स तो हमने लिखे ही नहीं, यहाँ पे हमने गलती की है। देखिएगा 80 क्वेश्चन के मार्क्स कितने मिले तो वो भी तो हम लिखेंगे। तो एक काम करिए, सबसे पहले तो ये क्लियर कर दीजिए, यहाँ पे हम लिख लेते हैं Correct, finally correct questions, तो करेक्ट यहाँ पे आएगा correct number of questions, correct number of questions. तो ये आपके आ गए 120 में से 40 क्वेश्चन उसने गलत किए हैं, तो इसमें 80 क्वेश्चंस उसके सही हैं और 80 क्वेश्चंस के उसको मार्क्स मिलेंगे। तो marks got for 80 correct, 80 correct questions के लिए उसको मिलेंगे 4 मार्क्स। तो 4 इंटू एट इज 32, ठीक है, तो 4 इंटू एट इज 32, 320 मार्क्स उसको मिलेंगे। अब ये जो मार्क्स मिले हैं इसमें डिडक्शन होगा, तो 320 मार्क्स उसको सही के मिले, तो therefore marks, uh, therefore marks in final, तो 320 में से उसका डिडक्शन होगा 30 मार्क्स और प्लस 40 मार्क्स, ऐसे होते हैं डिडक्शंस, ठीक है। तो यहाँ पे ये हो गया आपका 30 मार्क्स और 2 मार्क्स, तो 80 मार्क्स होगा। यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे 80 मार्क्स डिडक्ट होंगे। अब ये क्यों हुए 80 मार्क्स, तो ये यहाँ पे मैंने बताया था 80 मार्क्स और 30 मार्क्स डिडक्ट होंगे जो उसको मिला, तो उसको मिला 320, 320 में से ये मार्क्स कटेंगे, तो ये आ जाएगा 320 माइनस, ठीक है, तो 900 110, और यहाँ पे ये आ जाएगा 10, 2 में से एक गया और 3 में से एक गया, तो यहाँ पे आ गया 210। तो उसको इन ऑल 210 मार्क्स मिले। अब ये है हमारा जवाब। और percentage निकालना है तो percentage हमारा आ जाएगा percentage ऑफ मार्क्स, तो ये हमें मिले हैं 210 आउट ऑफ 600 मल्टीप्लाइड विथ 100। ये दो जीरो से ये दो जीरो कट गए, ठीक है, और ये आ जाएगा three seven times twenty one zero और थ्री टू टाइम्स सिक्स, तो इसका मतलब यहाँ पे इसको 35% मिला। ये हमारा जवाब है। तो मुझे कमेंट बॉक्स में जो बताइए आपको क्वेश्चन समझ आया हाँ या ना। तो 35% उसको मार्क्स मिले, ये हमारा आंसर रहेगा। 2 3 टाइम्स is 6, 2 5 times is 10, 35% ये फाइनली जो हमसे क्वेश्चन पूछा था, क्या पूछा था? Find the percentage of the marks scored by the student. तो marks scored by the student percentage is 35%, क्लियर है? तो इस प्रकार से हमने यहाँ पे सॉल्व कर लिया क्वेश्चन नंबर एट को भी। अब लास्ट टू क्वेश्चन है इस वीडियो के, इसको वॉच करना मत भूलिएगा, अच्छे क्वेश्चन हैं। Noel and Matthew save 20% and 30%, अच्छे क्वेश्चन है, ठीक है, क्वालिटी बहुत अच्छी है सवाल की, इसी प्रकार के आपसे पूछे भी जाते हैं। ऑफ their income, तो वो जो कमाते हैं उसका नोएल और मैथ्यू, अगर मैं यहाँ पे लिखूं सॉल्यूशन तो आप इस चीज को समझना, यहाँ पे ये कह रहा है नोएल, नोएल, आ, नोएल सेव, तो सेविंग्स ऑफ नोएल अगर मैं देखूं तो यहाँ पे आपको सेविंग्स दी हैं, सेविंग्स ऑफ नोएल इज कितनी, 20% and savings of, and savings of Noel के बाद है मैथ्यू, तो सेविंग्स ऑफ मैथ्यू अगर हम देखें तो मैथ्यू की जो सेविंग है वो है 30%। क्लियर? अब ये बोल रहा है if their expenditures are equal, तो इफ एक्सपेंडिचर्स आर इक्वल ये कंडीशन दी है, इफ एक्सपेंडिचर्स आर इक्वल, खर्चे दोनों बराबर के करते हैं, ठीक है, तो and Matthew's income is rupees five thousand six hundred, Matthew की इनकम हमें दी है, तो इनकम ऑफ मैथ्यू हमें नोन है, देखिएगा इनकम ऑफ मैथ्यू, मैथ्यू की इनकम कितनी है, तो मैथ्यू की इनकम है डॉलर्स में, डॉलर फाइव थाउजेंड सिक्स हंड्रेड की उसकी इनकम है। Find the Noel saving in dollars, तो हमें पता क्या करना है, टू फाइंड, हमें पता करना है नोएल की सेविंग्स, तो यहाँ पे हम बोल रहे हैं नोएल सेविंग्स। अब मैं बोल रहा हूं कि एक काम करिए, यहाँ पे जो गिवन था वो हमने लिख दिया, टू फाइंड हो गया, हम यहाँ पे पेन यूज कर लेते हैं दूसरे कलर का सॉल्व करने के लिए। चलो, तो यहाँ पे अगर नोएल और, आ, नोएल और मैथ्यू की सेविंग्स दी हैं, तो यहाँ पे देखना अगर मैं लिख दूं सेविंग्स, ठीक है, और इसके बाद इनके एक्सपेंडिचर को इनकम बोला है, तो उनकी इनकम के बारे में बात की है, तो इनकम हम देख लेते हैं। देखिएगा सेविंग्स जो है नोएल के केस में एन एंड एम ले लेते हैं, तो नोएल एंड मैथ्यू, ठीक है, तो नोएल की जो सेविंग्स हैं वो है 20%। अगर 20% इसकी सेविंग है तो इसका मतलब बाकी वो खर्चा कर देता होगा, तो उसमें हम लिख देते हैं एक्सपेंडिचर। डन। तो सेविंग अगर वो 20 परसेंट कर रहा है, इसका मतलब 80 परसेंट खर्च कर रहा है। क्लियर है ये चीज नोएल? और अगर मैं मैथ्यू की बात करूं तो मैथ्यू जो है वो 30 परसेंट की सेविंग कर रहा है। तो मैथ्यू अगर 30 परसेंट की सेविंग कर रहा है, इसका मतलब 70 परसेंट जो है वो एक्सपेंडिचर कर रहा है। क्लियर है? अब यहाँ पे हम क्या ऐसा बोल सकते हैं कि वो अपनी इनकम का एक्सपेंडिचर कर रहा है, तो if their expenditures are equal, और क्योंकि उनके एक्सपेंडिचर्स इक्वल हैं तो 80 परसेंट, देखो यहाँ पे मैथ्यू की क्योंकि मुझे इनकम दी है तो हम एक काम कर सकते हैं कि मैथ्यू के केस में हम बोल दें 70 percent expenditure of dollar five thousand six hundred, क्योंकि वो कमाता इतना था ना, तो 5600 का अगर वो 70 परसेंट खर्च कर रहा है तो इसकी वैल्यू इक्वल है किसके इक्वल है? इसकी वैल्यू इक्वल है नोएल के एक्सपेंडिचर, तो 80 परसेंट ऑफ नोएल्स इनकम, तो मैं नोएल्स की इनकम को एक्स ले लेता हूं, ठीक है। तो let the Noel's income is equals to rupees, अच्छा ये डॉलर में दी है तो इसको भी डॉलर में ही हम कैलकुलेट करेंगे, डॉलर एक्स, डन, हमने उसको एक्स ले लिया। अब ये हमारी मेन इक्वेशन बन के आई है जिसको हमें सॉल्व करना है। ले लेते हैं एक ब्लैंक शीट। तो 70% ऑफ 70% ऑफ 5600, क्लियर, इतना ही डॉलर्स में हमें वैल्यू दी थी, तो 5600 की इनकम थी, उसमें से वो 70 परसेंट जो है खर्च कर रहा है, जो कि बराबर है 80 परसेंट एक्सपेंडिचर के। किसकी इनकम के? ठीक है, तो नॉयल की इनकम हमें पता करनी है, नॉयल की इनकम हमें नहीं पता, उसी को हमने एक्स लिया, इसको सॉल्व कर दीजिए। तो कुल मिला के ये आएगा 70 into five thousand six hundred upon hundred multiplied with eighty और ये ऊपर multiplied with hundred which is equals to x. ये हंड्रेड क्रॉस मल्टीप्लाई हो गया और ये एट्टी क्रॉस मल्टीप्लाई होके नीचे आ गया। सॉल्व कर दीजिए, ये पूरा हंड्रेड इस कंप्लीट हंड्रेड के साथ गया, एक जीरो से ये जीरो गया और एट से ये पूरा फिगर चला जाएगा, तो x की वैल्यू आ जाएगी सेवन मल्टीप्लाइड विथ, तो एट के टेबल में 56, तो यहाँ पे देखिएगा eight six times is forty eight, eight seven times is fifty six, तो ये सेवन आ जाएगा। क्लियर? और यहाँ पे ये दो जीरोस, तो हम ऐसा बोल सकते हैं कि x की वैल्यू जो आएगी वो 4900 आएगी, 4900 डॉलर, यही तो हमने x लिया था। डन। हमने x क्या लिया था पीछे देखिएगा, नॉयल्स इनकम हमने x ली थी और हमसे पूछा क्या था, फाइंड द नोएल सेविंग्स। तो नोएल की अभी इनकम आई है, आप इधर देखिएगा ये नोएल की इनकम आई है, ठीक है। Therefore, therefore Noel's income is equals to four dollar four thousand nine hundred.
dollar four thousand nine hundred. Clear? अब ये 4900 का 80% खर्च कर रहा है, तो इसकी सेविंग क्या होगी? तो इसकी सेविंग होगी 80%, 80% ऑफ 4900। अच्छा, ये तो खर्चा था ना, इसकी सेविंग थी नोएल की 20%, तो हमें कुल मिला के इसका 20% निकालना है। ये 80% हम यहाँ से हटा के यहाँ पे 20% लिख देते हैं, तो उसकी सेविंग जो है वो 20% है, 20% ऑफ 4900। ये वैल्यू आप फाइंड कर लीजिए तो आपसे आप, आपके पास सेविंग्स आ जाएंगी। 20% का मतलब 20 by hundred multiplied with 4900। Clear? ये दो जीरो से ये दो जीरो डायरेक्ट हो गए, और यहाँ पर two into nine is eighteen, eighteen का eight carry one, two into four is eight and nine. इसका मतलब 980 डॉलर की वो सेविंग कर रहा है। डन। तो वो अगर कमा 4900 डॉलर रहा है तो उसमें से वो 980 डॉलर बचा पा रहा है। ये था आपका क्वेश्चन नंबर नाइन्थ। यहाँ पे यही पूछा था find the Noel saving. Noel saving already उन्होंने दी थी, ठीक है। तो Noel and Matthew save 20%, तो नोएल कितना सेव कर रहा था? नोएल 20% सेव कर रहा था। किसका? ऑफ their income. तो हमने सबसे पहले इनकम निकाली है, क्लियर है। तो इनकम निकाल के हमने फिर उसको सॉल्व कर दिया। सिंपल, इतना आसान क्वेश्चन था। लास्ट क्वेश्चन इस वीडियो को क्या कह रहा है, इसको देखिएगा। ये लास्ट सवाल कह रहा है एक इलेक्शन में सिर्फ दो ही कैंडिडेट हैं जिनका नाम ए एंड बी है। A secured 60% of valid vote, तो ए को कितने वोट्स मिले हैं? वैलिड वोट्स उसको 60% ज्यादा मिले हैं बी के कंपैरिजन में। इस तरह का एक क्वेश्चन आप ऑलरेडी अभी पीछे कर चुके हैं। And 9% of the total votes are valid, और ये बहुत क्लियर स्टेटमेंट में बोला है कि वैलिड वोट्स जो हैं वो सिर्फ 9% and 9% of the total votes are invalid. अच्छा, इनवैलिड है तो वैलिड वोट्स में से 9% जो है वो इनवैलिड है। तो टोटल नंबर ऑफ वोट्स अगर मैं 100 मान लूं तो यहां पे देखिएगा, if, if total number of votes, if total number of votes या total percent of votes, number ना बोलते हुए हम यहाँ percentage बोल देते हैं। If total percentage, if total percentage of votes are 100%, ठीक है, तो वैलिड वोट्स, ठीक है, इसमें हमें क्लियरली क्या बोला था, इनवैलिड वोट्स बोले थे, तो वो पहले हम लिख देते हैं invalid votes, invalid votes are 9%। Invalid votes कितने हैं, तो इनवैलिड वोट्स हैं 9%। तो इसका मतलब वैलिड वोट्स की संख्या क्या है, तो वैलिड वोट्स percentage अगर मैं निकालूं, वैलिड वोट्स का जो percentage है वो है 100 माइनस 9।
Hundred minus nine that means ninety one percent जो वोट्स हैं वो वैलिड वोट्स हैं। क्लियर है? तो ये आ गए हैं आपके वैलिड वोट्स। अब ये कह रहा है कि दोनों को मिला के फाइनली वैलिड वोट्स की जो संख्या है वो 91 परसेंट होगी। तो मैं ऐसा बोल सकता हूं कि एज गिवन, जैसा कि दिया हुआ है, as given, as given the total votes, valid votes for A and B, तो as given A plus B, votes of A and votes of V, B दोनों के दोनों वैलिड वोट्स 91 परसेंट आए हैं। डन। और हम ऐसा बोल सकते हैं जैसे इसमें बोला पहले स्टेटमेंट में, A secured 60 percent valid votes, A के जो वोट्स हैं वो बी के मुकाबले ज्यादा हैं। कितने ज्यादा हैं? 60 परसेंट। ये क्लियरली बोला है इन्होंने, बोला है A secured 60 percent valid votes more than B, जो कि बी की संख्या से, ठीक है, बी के कंपैरिजन में ए के वोट ज्यादा हैं। कितने ज्यादा हैं? 60 परसेंट। तो आप अगर इन दोनों इक्वेशंस को सॉल्व कर देते हैं, ऐड कर देते हैं, हम ऐसा बोलते हैं sum of both, sum of both equations. कौन सी दोनों इक्वेशंस? ये दोनों इक्वेशंस का अगर मैं सम करता हूं तो सम करने पे ये value two A is equals to, ठीक है, और यहां पे ये आ जाएगा one, nine plus six is one fifty, fifteen, ठीक है। तो यहां पर ये आ गया टू ए की वैल्यू 151 परसेंट। इसका मतलब क्या मैं ऐसा बोल सकता हूं कि ए को जो वोट्स मिले हैं वो 151 डिवाइडेड बाय 2, तो ए को जो वोट्स मिले हैं वो है 2 7 टाइम्स is 14, 2 5 times is 10.5 percent. आपसे पूछा क्या था? आपसे पूछा था what percentage of the total votes was in favour of A, तो in favour of A 75.5 percent votes गए हैं और बी के फेवर में कितने आए हैं अगर आपको ये निकालना है तो बी के फेवर के वोट्स निकालने, ए की वैल्यू कहीं पे भी डाल दीजिए, ठीक है। तो ए की वैल्यू अगर मैं डाल देता हूँ, ए की वैल्यू है 75.5, तो 91 में से आप माइनस कर दीजिए 75.5 को, तो ये आपका जवाब आ जाएगा, ठीक है। ये आएगा 0.5, 10 में से 5 गए 5 और 8 में से 7 गए 1, 15.5 परसेंट ये बी को वैलिड वोट्स मिले। डन। तो आप ऐसे चीजों को कर देंगे बहुत आसानी से सॉल्व। अब फाइनली हमने कर लिए इस वीडियो में 10 क्वेश्चंस को कंप्लीट, जो 10 क्वेश्चंस हमें दिए थे। आपको ये बताते हैं कि ये सारी वीडियोस इजीली कहाँ अवेलेबल हैं विदाउट एनी एडवर्टाइजमेंट। आप कैसे IIT JEE की तैयारी seventh eight nine tenth class से चालू कर सकते हैं। इसके लिए आप वेबसाइट पे जाइए, टाइप करिए क्या magnet brains dot com. तो magnet brains dot com type करते ही आपके सामने ये इंटरफेस ओपन होगा। यहाँ पे एक ऑप्शन है IIT JEE, इसको क्लिक करते ही सारी फैकल्टीज आपके सामने। अगर आपके घर में आपके कोई बड़े भाई बहन हैं जो इलेवेंथ और ट्वेल्थ की तैयारी कर रहे हैं तो उनको भी आप बता सकते हैं इलेवेंथ ट्वेल्थ ड्रॉपर के स्टूडेंट्स के लिए भी complete package hundred percent free course available. थोड़ा सा स्क्रॉल अप करिए, seventh class, eighth class, ninth class, tenth class students, आप लोग यहाँ पर थोड़ा सा स्क्रॉल अप करने के बाद मेरी फोटो देखेंगे और यहीं पे मैथ्स के फाउंडेशन की तैयारी हो रही है। वॉच नाउ क्लिक करिए तो आपको मेरे द्वारा पढ़ाए हुए कंप्लीट पैकेज, आपको वीडियो सिलेबस यहाँ पे मिलेगा। जो सा टॉपिक वॉच करना है उसको क्लिक करते ही वीडियोस रन होना स्टार्ट, वो भी 100% फ्री एजुकेशन के साथ विदाउट एनी एडवर्टाइजमेंट। तो एक अरेंज मैनर में आप यहाँ से वीडियोस को इस तरीके से वॉच कर सकते हैं। 100% फ्री एजुकेशन Magnet Brains के चैनल पे, और आप जो चैनल वॉच कर रहे हैं इसको जल्दी से बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। Magnet Brains IIT JEE and NEET की तैयारी सिर्फ इसी चैनल पे 100% फ्री कोर्स के साथ। जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब तो करिए, इसी के साथ शेयर करना ना भूलें और वीडियो को एक थम्स अप जरूर दीजिए सो दैट टीचर्स हो मोटिवेट। मिलते हैं नेक्स्ट प्रैक्टिस शीट में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखो। Bye and take care.